चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का wifistudy चैनल पर, changing the way of learning. wifistudy is a part of Unacademy. नमस्कार, Friday Night Special session में आपका स्वागत है। और एक बारी कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा क्या मैं आपको ऑडिबल हूँ सभी को, जल्दी से बताइएगा। Am I audible to everyone? आवाज़ आ रही है सभी को? एक बारी कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा, फिर स्टार्ट करेंगे। देखिए ये जो session है ये स्पेशली आपके लिए मैं फ्राइडे को लगाता हूँ। आज हम यहाँ पे दो से तीन घंटे पढ़ के एक ऐसा कंटेंट कवर करने वाले हैं जो हमें फिर बाद में रिवाइज करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, आप बस एक बार शेयर कर देना। बाकी सात बजे आपकी रेगुलर क्लास होने वाली है, वो ज़रूर देखिएगा। छः फरवरी का कॉम्बैक्ट यूटिलाइज कर सकते हैं, कोर्सेज अवेलेबल हैं। देखो इंडियन पॉलिटी की क्लास जो है आज नहीं हो पाई क्योंकि यूट्यूब पे क्लास चल रही थी, दो तीन घंटे लगातार चली। अब ये यहाँ पे भी दो तीन घंटे लगातार चलेगी, लेकिन कल पॉलिटी ज़रूर हो, ठीक है, है ना। तो जो टेलीग्राम चैनल है आप इसे भी ज्वाइन कर लेना, Aman Sir wifistudy. इसी पे पीडीएफ मैं सारी डाल दूंगा। पीडीएफ कुछ बच्चों का कमेंट बॉक्स पे मैंने देखा कि बच्चे कह रहे हैं पीडीएफ नहीं मिलते। बेटा टेलीग्राम चैनल पे अब सारी पीडीएफ मिलती है, टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ। Ask Doubt, रेज हैंड और रिपोर्ट एंड विन, ये फीचर्स हैं अनअकैडमी के, यूटिलाइज करें। वर्ल्ड अफेयर की वीडियो कल की दे, देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके लिए। और फ्री क्लासेस सारी करा दूंगा मैं। कोर्सेज में ना नए बैच आ चुके हैं, एक मैं स्पेशली अपनी तरफ से विद the team जो है एक बैच लेके आ रहा हूँ, वो भी आपको लाइव मिल जाएगा। ये भी आ चुका है, बहुत सारे बैचेस लाइव हैं SSC गोल में। तो Subscription लेने के लिए आप फीस कम करने के लिए लाइव अमन कोड यूज़ करना, जिससे आपकी फीस कम हो जाए। ठीक है, चलिए अब हम ना स्टार्ट कर रहे हैं पूरी सीरीज। यहाँ पे हम, ठीक है, दो सौ से तीन सौ क्वेश्चन पार लगाएंगे आज, और उनके कंसेप्ट्स को भी साथ में समझेंगे धीरे धीरे, और दो तीन घंटे लग जाएंगे, अच्छे से कंटेंट कवर होगा, बढ़िया से पढ़िए, शेयर भी कर दीजिएगा। फ्लेमिंगो स्टेट बर्ड है कौन सी स्टेट की? सारे क्वेश्चन नए हैं, बहुत सारे क्वेश्चन आपको नए मिलेंगे। बताइए फ्लेमिंगो जो है कौन सी स्टेट की जो है स्टेट बर्ड है, बताइए आंसर क्या। पहले क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, फ्लेमिंगो कौन सी स्टेट की स्टेट बर्ड है? तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या है कि भाई इस क्वेश्चन का आंसर है गुजरात, गुजरात की है। और गुजरात का स्टेट फ्लावर बताइए पहले आप, स्टेट फ्लावर कौन सा है? ठीक है, स्टेट फ्लावर कौन सा है बताइएगा, गुजरात का स्टेट फ्लावर क्या है? ये मैं एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ रहा हूं एड ऑन इंफॉर्मेशन के लिए, अगर आपको पता है। नमस्कार भाई, नमस्कार, जल्दी से बताओ। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि अगर इसका पूछा है स्टेट फ्लावर का तो मैरी गोल्ड याद रखिएगा। मैरी गोल्ड गेंदे का फूल जो होता है ना, ससुराल गेंदा फुल टाइप। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? गीता रानी अगर मैं बात करूँ तो कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। गीता रानी जो है कौन से, देखो हमेशा ये स्पोर्ट्स के इवेंट, अभी जैसे जो है एक खिलाड़ी हैं हमारे भारत के gold winner, gold medal winner Neeraj Chopra ji, उनको लॉरियल में नॉमिनेट किया गया है ना, तो वो मैंने वर्ल्ड अफेयर में पढ़ाया था। जैसे ये क्वेश्चन का आंसर है वेट लिफ्टिंग, वेट लिफ्टिंग इसका आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन सोल्व करिए। कह रहा है every year which day celebrate world television TV, और ये आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, किस दिन को वर्ल्ड टेलीविजन डे जो है इसके रूप में ऑब्जर्व किया जाता है? बताइए किस दिन को वर्ल्ड टेलीविजन डे के रूप में ऑब्जर्व किया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो अच्छा क्वेश्चन है, है ना। देखो वर्ल्ड टेलीविजन डे के रूप में किसे ऑब्जर्व, 21 नवंबर को, 21 नवंबर को as a world television day के रूप में जो है ऑब्जर्व किया जाता है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तिपानी डांस कौन सी स्टेट का जो है ट्रेडिशनल डांस है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखो तिपानी डांस जो है बहुत फेमस वन है और इसका मैंने एक ट्रिक भी आपको बता रखा, ट्रिक क्या, मैंने आपको एक वर्ड भी बता रखा था जिससे आपको याद रख सकता है कि भाई तिपानी का आंसर क्या है, टिप टिप बरसा पानी कहाँ, गुजरात में, ठीक है। तो रात में कहाँ पे, गुजरात में। <laughs> चलिए तो ये याद रहेगा, टिप टिप बरसा पानी तो कहाँ पे, रात में, गुजरात में, ठीक है। याद रखना, थोड़ा बहुत हिंट रहेगा ना तो वो भूलोगे नहीं। अभी हम रात को जितने भी अभी क्लासेस क्वेश्चन करेंगे सारे, कहीं ना कहीं हिंट होगा आपको। जो वर्ल्ड सिटीज डे है ये किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है बताइए इस क्वेश्चन। बेटा पार्टिसिपेट भी करो, शेयर भी करो, 300 क्वेश्चन पार लगा देंगे हम आज। मतलब समझ लो आज दूसरी क्लास नहीं रखी है, इसी क्लास को कंटिन्यू करके 2-3 घंटे पढ़ के अपने अच्छे अच्छे बेहतरीन क्वेश्चन कर लेते हैं। बताइए आंसर क्या इस क्वेश्चन। जैसे वर्ल्ड सिटीज डे जो है ये किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? वर्ल्ड सिटीज डे जो है 31 अक्टूबर को ऑब्जर्व किया जाता है। लेब्रावाइल कैपिटल है कौन से देश की, बताइए Libreville is the capital of which country, कौन से देश की कैपिटल है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। पार्टिसिपेट करो। जैसे अब ये लेब्रावाइल बड़ा फेमस है, वैसे तो ये जितने भी देश लिखे हैं इसमें कजाकिस्तान सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो हैं उनके ऊपर क्वेश्चन आने हैं। चलिए, लेकिन इधर आंसर गैबून है, कजाकिस्तान एंड ऑल का भी आपको याद रखना है, ठीक है। प्रैक्टिस कर लो सारे क्वेश्चन आज अच्छे से, ठीक है। बाकी 7 बजे तो क्लास होगी। बेलारूस की कैपिटल करेंसी, अभी मैंने दोपहर की क्लास में बेलारूस की कैपिटल का क्वेश्चन पूछा था, है ना, दोपहर की क्लास में बेलारूस की कैपिटल का क्वेश्चन पूछा था, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना।
चलो जैसे अब ये इधर मैंने दोपहर को कैपिटल का पूछा था, तो अब आपको कैपिटल के साथ करेंसी भी आनी चाहिए। पहले तो कैपिटल ही याद होगी तो सबसे बढ़िया रहेगा। बताइए कैपिटल जो है कौन सी है? इधर हम बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, इधर अनलिमिटेड क्वेश्चन होने वाले हैं आज। आज समझ लो प्रैक्टिस है क्वेश्चन की पूरी क्लासेस में, और ये क्लास उनमें से सबसे इंपॉर्टेंट है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर एक मिंग्स लिखा हुआ, एक रूबल लिखा हुआ, क्या आंसर होगा इसका? ए। क्या इसका आंसर होगा ए? चलिए तो ए इसका आंसर है। बारबर हिल केव जो है ये कौन सी स्टेट में? अरे बारबर हिल केव जो है कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? राजस्थान में। देखो ये बड़ा फेमस है। उसके अलावा राजस्थान में आपको पता है किश्तवाड़ एंड ऑल के क्वेश्चन आते हैं, रणथंभौर का क्वेश्चन आता है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं इस क्वेश्चन राजस्थान का, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ये फ्री थ्रो। अभी यहाँ पे गलती होती है, पहला तो बच्चे क्रिकेट ढूंढते हैं, अब क्रिकेट मिलेगा कि नहीं क्वेश्चन में, तो ये तो और गलत कर देंगे क्रिकेट अगर मिल गया तो। बताइए फ्री थ्रो जो टर्म है ये कौन से स्पोर्ट से एसोसिएटेड है? चलिए बताइए आंसर क्या है। ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। फ्री थ्रो जो टर्म है ये कौन से स्पोर्ट से एसोसिएटेड है बता सकते हैं आप, है ना। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर है बास्केटबॉल। बास्केटबॉल है इस क्वेश्चन का आंसर कि बास्केटबॉल में जो है फ्री थ्रो का जो है कंसेप्ट होता है, आपने देखा होगा, ठीक है। चलिए answer international table tennis federation के हेडक्वार्टर कहाँ पे? टेबल टेनिस, ऐसे ही टेबल टेनिस के साथ बैडमिंटन का मिल सकता है, बैडमिंटन के कुआलालंपुर में है, है ना। ये सब आपको क्वेश्चन मिल सकते हैं। बताइए इस question international table tennis federation जो है ये कहाँ पर सिचुएटेड है? बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। टेबल टेनिस फेडरेशन कहाँ पर सिचुएटेड है? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर है लुसियाना स्विट्जरलैंड इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, जैसे आपकी सीरीज सारी स्टार्ट होगी, मैं पूरा कवरेज कर रहा हूं। जैसे एक क्वेश्चन आपका पाटलिपुत्र, अब इधर आप पाटलिपुत्र देख रहे हैं तो आप पाटलिपुत्र से सीधा आंसर लगा सकते हैं बिहार का कुछ, ठीक है। पाटलिपुत्र देख के सीधा बिहार का कोई आंसर लग सकता है। बेटा पार्टिसिपेट करो, बताओ आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। पाटलिपुत्र देख के क्या सीधा बिहार का आंसर आ सकता है?
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, पटना इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, कृष्णराज सागर डैम की अगर बात करी जाए तो ये कौन सी स्टेट में है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। कृष्णराज सागर डैम जो है बेटा, किसी भी एग्जाम के लिए क्लास आप दो घंटे देख लो, आपका किसी भी एग्जाम का जो क्वेश्चन टाइप है वो आपको इसमें मिल जाएगा, प्रैक्टिस कर लो। जैसे अभी ये कृष्णराज सागर डैम, हमेशा ध्यान रखना जहां पे आपको ये कृष्ण, जैसे अभी इधर आपको मिल रहा है, ठीक है, कृष्ण राज सागर डैम, इस क्वेश्चन का आंसर है कर्नाटका, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। ऐसे टाइप के क्वेश्चन आपको मिलते हैं, डैम कहाँ पे है, कौन सी नदी के ऊपर है, इस तरह के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना जो मैं आपको करा रहा हूँ आज, ये क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना। एक और क्वेश्चन, उज्जैन, जो उज्जैन है ना, ये कुंभ मेला होता है यहाँ पे। अब बताइए कौन सी नदी है उज्जैन के, उज्जैन किस नदी के किनारे, ठीक है बताइए, है ना, आंसर इस क्वेश्चन का शिप्रा, इस क्वेश्चन का आंसर है। Where is blue bird lake situated, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ब्लू बर्ड लेक जो है कहां पर सिचुएटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। ब्लू बर्ड लेक जो है कहां पर सिचुएटेड है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है ब्लू बर्ड लेक कहाँ पे सिचुएटेड है? हरियाणा। देखो ये बड़ा फेमस है हरियाणा का, हरियाणा में कलेश्वर भी है, कलेश्वर नेशनल पार्क, उसके अलावा और भी हैं बहुत सारे, ठीक है। तो उसमें ये ब्लू बर्ड लेक भी बड़ी फेमस है हरियाणा में। जैसे पंजाब की बहुत फेमस जो लेक का नाम बताएंगे आप खुद बताएंगे पंजाब की फेमस लेक का। छत्रसाल स्टेडियम जो है सुशील कुमार जो है रेसलिंग के प्लेयर थे, बहुत सारा विवाद भी रहा, ठीक है, उस वजह से भी प्रसिद्ध हुआ। तो छत्रसाल स्टेडियम जो है कौन से शहर में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए छत्रसाल स्टेडियम दिल्ली में है भाई, ध्यान रखना। अभी आप जो भी बच्चा आ रहा है ना, आप समझ लो आप 300 क्वेश्चन करने के लिए आए हो, आराम से हम इधर इस समय जो है इस ड्यूरेशन में बढ़िया से कर सकते हैं। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, कोयना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है कौन सी स्टेट में, बताइए कोयना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी स्टेट में है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए बताइए कोयना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी स्टेट में, पार्टिसिपेट करो, सोल्व करो, आंसर क्या है।
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है महाराष्ट्र, इसका आंसर है महाराष्ट्र। एक और देखो, जैसे ये तो अभी लेटेस्ट में गया है ना, ये तो अभी लेटेस्ट में गया, वर्ल्ड अफेयर की वीडियो में पूरा बताया डिटेल से, है ना, ये तो अभी पूरा लेटेस्ट में गया वर्ल्ड अफेयर की, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर रिचर्ड ईयर, पूरा क्लास देखोगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा, बाकी आप पे डिपेंड करता है। फरवरी दो इसका आंसर है, अभी लेटेस्ट में हुआ वर्ल्ड वाइड। जैसे अभी आज का जो क्वेश्चन है वर्ल्ड कैंसर डे का क्वेश्चन, उसका जो थीम है वो क्वेश्चन आपको पता होना चाहिए, मैंने वर्ल्ड अफेयर की वीडियो में समझा दिया है। जैसे लिपू लेक पास दर्रे के क्वेश्चन कर लेते हैं आज, बताइए लिपू लेक पास जो है कौन सी स्टेट में है, कमेंट करिए बेटा, शेयर करो सारे के सारे बढ़िया से, जल्दी शेयर कर दो सारे के सारे आंसर के। लिपू लेक पास की अगर मैं बात करूं तो इस क्वेश्चन का आंसर उत्तराखंड है, ठीक है, क्या आंसर है, उत्तराखंड इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन, लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट जो है कौन से शहर में, लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट, लाल बहादुर शास्त्री जी के ऊपर दो तीन क्वेश्चन हो गए आज, है ना। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन से एयर, कौन सी लोकेशन में इनका जो है एयरपोर्ट है, <coughs> लाल बहादुर शास्त्री जी के नाम पे। चलिए जो लाल बहादुर शास्त्री जी हैं इनके नाम पे जो एयरपोर्ट है दोस्तों ये कहाँ पे, वाराणसी में है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, world wide fund for nature कहाँ पर बेस्ड। देखो मैंने आपको हमेशा बताया नेचर का एक ही आंसर है, नेचर का एक ही जवाब है, वो है, ठीक है, क्या जनेवा है, ग्लैंड स्विट्जरलैंड है, क्या होगा बताइए, क्या ग्लैंड स्विट्जरलैंड आंसर लगाया जाए इधर, है ना। पार्टिसिपेट करो, बताओ आंसर जल्दी जल्दी, तीन सौ क्वेश्चन निकालेंगे। चलिए तो ग्लैंड स्विट्जरलैंड इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, Asia Pacific Economic Corporation APEC के हेडक्वार्टर कहाँ पे, where is the headquarter of APEC, बताइए where is the headquarter of APEC. चलिए दोस्तों ध्यान रखना है, ये क्वेश्चन आपको मिल सकता है एपेक। ये अब थोड़ा सा ऐसा है कि स्विट्जरलैंड में तो एपेक होगा नहीं, है ना, क्योंकि एशिया पैसिफिक की बात हो रही है। एक सिंगापुर बसता है इसमें, फ्रांस में भी नहीं हो सकता, नेपाल में उम्मीद कम ही है, ठीक है। तो एक सिंगापुर बसता है जो हम ऑप्शन के हिसाब से भी देख सकते हैं कि हाँ यार हम सिंगापुर आंसर लगा देते, यही पॉसिबिलिटी है सिंगापुर के होने की, ठीक है। फिरोजपुर जो है कौन सी नदी के किनारे, बताइए फिरोजपुर कौन सी नदी के किनारे है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, <coughs> बताइए आंसर क्या है। टॉप 300 एमसीक्यू है, ऐसे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको पेपर में मिलते हैं। सतलुज इसका आंसर है, फिरोजपुर जो है सतलुज फिरोजपुर पंजाब में है, वो बड़ा फेमस है फिरोजपुर वैसे भी, है ना, तो ये इसका तो पता ही होना चाहिए, फिरोजपुर पंजाब में, ठीक है, सतलुज नदी पे। सोल्व करते हैं एक और क्वेश्चन, कसरगोड सोलर पार्क की अगर बात करी जाए तो ये कौन सी स्टेट में, ठीक है, कसरगोड जो सोलर पार्क है कौन सी स्टेट में, चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? केरला इसका आंसर है, ठीक है, केरला इसका आंसर है। In which Indian state is Pulicat Lake bird sanctuary situated? बताइए पुलकित लेक बर्ड सेंचुरी कहां पर सिचुएटेड है, है ना? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तो जैसे ये क्वेश्चन है कि भाई पुलकित वेरी फेमस, इधर एक आंध्र प्रदेश दे रखा है, दो लेक हैं, चिलिका लेक और पुलकित लेक, ये दो फेमस ही हैं, है ना। चिलिका का उड़ीसा का क्वेश्चन और पुलकित का जो है पुलिकत लेक का जो है आंध्र प्रदेश का क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है, है ना। ये आपको आंध्र प्रदेश का मिलेगा ही मिलेगा। एक और क्वेश्चन देखिए, चंदेली नेशनल पार्क कहाँ पर है? Where is Chandeli national park located? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, ये कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। एक और कामला बफेलो रेस, ये प्रसिद्ध है, इतना यूनिक रेस होता है और इस पे विवाद भी उठा था वैसे बीच में कि कामला पे ही विवाद उठा था। तो अब बताइए इस क्वेश्चन का आंसर होने के क्या चांसेस हैं? बताइए कामला बफेलो रेस का क्या आंसर हो सकता है? बताइए कामला बफेलो रेस का क्या आंसर हो सकता है, है ना। देखो कामला की अगर मैं बात करूं कि भाई कामला बफेलो रेस जो है ये कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कर्नाटका इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन, एकलव्य अवार्ड जो है आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस पे दिया जाता है किस फील्ड में? बताइए एकलव्य अवार्ड किस फील्ड के आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस पे दिया जाता है? यही क्वेश्चन मिलेगा। जैसे एकलव्य अवार्ड का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अब स्पोर्ट्स की फील्ड में हो सकता है क्या एकलव्य अवार्ड? क्योंकि एकलव्य धनुषधारी थे ऐसा माना जाता है, धनुर्धर जो माने जाते हैं महाभारत के समय काल में, ठीक है। स्वेतलिंग कप जो है कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित है? अभी जैसे मैंने आपको संतोष ट्रॉफी, ठीक है, ऐश्वर कप, ठीक है, राइडर कप, ये सब मैंने आपको पढ़ाया था। तो अब और भी पढ़ लेते हैं, बहुत सारे कप हैं। जैसे ये स्वेतलिंग कप जो है किस आ, कप किस स्पोर्ट्स से संबंधित है, बताइए आंसर क्या है। पार्टिसिपेट करो बेटा, पार्टिसिपेट जितना आप करेंगे उतना आपको बेनिफिट है। दो घंटे में आप इतने क्वेश्चन कर लोगे कि आपको और कहीं क्वेश्चन करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक ही क्लास है जो आपके क्वेश्चन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर टेबल टेनिस है, टेबल टेनिस है। एक और क्वेश्चन है, ठीक है, Bonalu is a traditional Hindu festival of which state? बताइए बोनालू जो है ट्रेडिशनल हिंदू फेस्टिवल है कौन सी स्टेट का? आंसर क्या है बताइए, बोनालू कौन सी स्टेट का ट्रेडिशनल हिंदू फेस्टिवल है? बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों तेलंगाना, तेलंगाना इसका आंसर है, है ना। जैसे एक क्वेश्चन आ सकता है ऐसा, अब ये बोनालू तेलंगाना के और भी बहुत सारे हैं। तेलंगाना का एक जो है लेटेस्ट में फेस्टिवल कहाँ पे दर्शाया गया था, ठीक है, बतुकामा, है ना, कहाँ पे दर्शाया गया था, बुर्ज खलीफा में, उस पर क्वेश्चन आ सकता है, तो ये मिल सकता है। लख बसोई सेंचुरी जो है कौन सी स्टेट में, कमेंट करिएगा कौन सी स्टेट में इस क्वेश्चन का आंसर है। चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, चलिए बताइए। जैसे अभी ये लख बसोई जो है ये सेंचुरी प्रसिद्ध है, अब कहाँ पे है बताइए? हिमाचल प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में, उत्तराखंड में, कहाँ, यूपी में, सॉरी। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, यूपी इसका आंसर है, ठीक है। अब ये जैसे है ना, जितने भी सेंचुरी वाले क्वेश्चन है ये यूपी के बहुत होते हैं, यूपी में बहुत सारे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा रेमसर साइट्स भी बहुत सारी हैं यूपी में, ठीक है। पंजाब में बहुत सारी रेमसर साइट है, रेमसर साइट पे भी क्वेश्चन आएगा, वर्ल्ड वेटलैंड डे हुआ। धनबाद का निकनेम क्या है? Dhanbad is also nickname as which of the following, इसमें से क्या हम धनबाद के लिए शब्द यूज करते हैं, ठीक है। चलिए आंसर क्या इस क्वेश्चन का जल्दी से बताएंगे, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन है ना कि धनबाद का क्वेश्चन आ सकता है, तो answer coal capital of India, ठीक है, कोल कैपिटल ऑफ इंडिया है धनबाद। और झारखंड के क्वेश्चन जो है बहुत मिलेंगे आपको, धनबाद के अलावा और भी बहुत सारे, जैसे अंसोल का क्वेश्चन आपको मिल सकता है। Highest gateway in the world, पूरे दुनिया का सबसे हाईएस्ट गेटवे कौन सा है बताओ। 200 क्वेश्चन से ज़्यादा सॉल्व करने की कोशिश आप करोगे, प्रैक्टिस आपकी ज़्यादा होगी, प्रैक्टिस ज़्यादा ऑब्वियसली एक्यूरेसी बढ़ती है। क्वेश्चन प्रैक्टिस एक्यूरेसी का सबसे महत्वपूर्ण जो है जरिया होता है, जितनी पढ़ लोगे एक्यूरेसी बढ़ेगी उतनी। बुलंद दरवाजा, बुलंद दरवाजा इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, ग्लाथिया नेशनल पार्क सिचुएटेड है कहाँ पे बताइए, कौन सी स्टेट में? ये भी यूनिक क्वेश्चन है, नया है, बताइए where is Galathea national park located. इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन, है ना। इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? गलाथिया नेशनल पार्क जो है आंसर इस क्वेश्चन का अंडमान एंड निकोबार इसका आंसर है ना, अंडमान एंड निकोबार इसका आंसर। चलिए ये हो गया क्वेश्चन, ये भी बन गया। चलिए याद रखना अंडमान निकोबार का ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। एक और द्वारकाधीश टेम्पल कहाँ पे, where is Dwarkadhish temple located? बताएं आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, where is Dwarkadhish temple located? चलो ध्यान रखो द्वारकाधीश टेम्पल कहाँ पे, गुजरात, ठीक है गुजरात। एक और क्वेश्चन देखिए, चरे चरा डांस जो है ट्रेडिशनल डांस है, कौन सी स्टेट में परफॉर्म किया जाता है? बताइए, ट्रेडिशनल डांस है कौन सी स्टेट में परफॉर्म किया जाता है? चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? मिजोरम इसका आंसर है। क्या आंसर है? मिजोरम इसका आंसर है, ठीक है। कलमावू डैम जो कि केरला में है कौन सी नदी के ऊपर है? कलमावू डैम जो कि केरला में है कौन सी नदी के ऊपर? अभी बहुत क्वेश्चन होने हैं भाई, अभी तो दो घंटे के क्लास है, पूरा दो घंटे का सेशन है और दो घंटे में आप सबसे ज़्यादा क्वेश्चन करोगे, ज़्यादा फायदा उठाओ इसका, ठीक है। यही टाइम है पढ़ने का, बढ़िया, ठीक है, जब शांति है थोड़ी। आ, कलमावू डैम जो है केरला में कौन सी नदी के किनारे, बताओ कौन सी नदी के किनारे होगा? कौन सी नदी के किनारे ये कलमावू डैम केरला में है? किनारे नहीं ऊपर, सॉरी। <laughs> चलिए परियार नदी के ऊपर है, है ना, शहर होगा किनारे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मोताशु फेस्टिवल है, ठीक है, मोताशु फेस्टिवल कौन सी स्टेट का फेस्टिवल? ये भी यूनिक क्वेश्चन, मोताशु बताइए। चलिए मोताशु की अगर मैं बात करूं कि भाई ये मोताशु फेस्टिवल जो है कौन सी स्टेट का यूनिक फेस्टिवल है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर है नागालैंड, ठीक है, नागालैंड का है, ठीक है, है ना, नागालैंड का आंसर जो है मोताशु है, ठीक है, मोताशु। चलिए एक राजभोज इंटरनेशनल एयरपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो ये कौन सी स्टेट में, बताइए राजभोज इंटरनेशनल एयरपोर्ट कौन सी स्टेट में, बताइए राजभोज इंटरनेशनल एयरपोर्ट कौन सी स्टेट में है? जैसे ये क्वेश्चन है, ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक है कि भाई राजभोज जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में है। बताइए सीखा जो थर्मल पावर स्टेशन है कौन सी स्टेट में, बताइए, ये तो नाम सुना होगा आपने, ठीक है। जो सीका जो थर्मल पावर है ये कहाँ पर है, इस क्वेश्चन का आंसर पावर स्टेशन है कहाँ पर लोकेटेड है, सोल्व करो, बताओ आंसर क्या है, कहाँ पर ये थर्मल पावर स्टेशन लोकेटेड है, पार्टिसिपेट करो।
चलिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। चलिए जी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना? आंसर इस क्वेश्चन का गुजरात है, गुजरात है इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, ओली बहुत फेमस है। Auli is one of the famous hill station in India. Skiing के लिए डेस्टिनेशन बहुत फेमस मानी जाती है, मतलब बर्फ से ढका रहता है हमेशा। ये किस किस स्टेट का भाग है ओली? ठीक है, आपने सुना होगा, तो बहुत प्यारी लोकेशन है, उत्तराखंड का है ये ओली। ठीक है, ठीक है, हाँ बिल्कुल, आप मेरी वीडियोस वर्ल्ड अफेयर पे भी देख सकते हैं। वर्ल्ड अफेयर पे मैं आपको morning six A M video provide कराता हूँ, complete current affair of the day. ठीक है, साउथ कोरिया का कैपिटल करेंसी इधर जैसे इधर लिखा है, ये वोन लिखा है, क्या इस क्वेश्चन का आंसर तुरंत निकल सकता है? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्या इस क्वेश्चन का आंसर तुरंत निकल सकता है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जैसे इधर वोन लिखा हुआ है ना, तो इधर से अपना जल्दी से आंसर निकल जाए। वैसे तो हमें सभी का पता होना चाहिए कि दिरहम किसकी कैपिटल है, यूरो किस किस देश की कैपिटल है। जितने भी जैसे तराई हो गया, फसई हो गया, और बहुत सारे हो गया, जितने भी हैं तराई फसई और भी हैं जो कि दिल्ली में हेडक्वार्टर है, जो कि दिल्ली में हेडक्वार्टर है। क्या इस क्वेश्चन का आंसर दिल्ली होगा, न्यू दिल्ली होगा? तराई के हेडक्वार्टर क्या दिल्ली में है? बताइए, क्या तराई के हेडक्वार्टर दिल्ली में? चलिए, तो आंसर है दिल्ली, है ना। सोल्व करो। जैसे ये Guru Ghasidas university, Guru Ghasidas national park भी है, गुरु घसीदास इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है, तो मतलब गुरु घसीदास का ही हमें पता होना चाहिए। इधर एक जैसे छत्तीसगढ़ लिखा हुआ, बाकी आप कोशिश करो कि आंसर आप बताओ खुद। बताइए क्या इस क्वेश्चन का आंसर हो सकता है? गुरु घसीदास यूनिवर्सिटी कहाँ पे हो सकती है? बताइए कहाँ पे ये गुरु घसीदास यूनिवर्सिटी हो सकती है? चलिए, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है क्वेश्चन छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ इसका आंसर है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर, नीलगिरी हिल्स की अगर मैं बात करूं तो ये कहाँ पर लोकेटेड है? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? नीलगिरी हिल्स की अगर मैं बात करूं तो ये कहाँ पर लोकेटेड है?
चलिए तो नीलगिरी देखो, अच्छा ये इधर नोट लोकेटेड लिखा हुआ है, ध्यान रखना, इधर नोट है, मैंने नोट को ऑब्जर्व नहीं किया क्योंकि अगर नोट देखते तो फिर असम तो डेफिनेटली आंसर आता है, नोट लिखा हुआ है, ठीक है, नोट लिखा हुआ है, ध्यान रखना, इधर आंसर असम होगा डेफिनेटली, क्योंकि ठीक है, है ना, नोट लिखा हुआ है इधर, ध्यान रखना, ऐसे क्वेश्चन गलत हो जाते हैं कभी कभी। बेसबॉल में दोनों साइड में जो number of players in each side कितने होते हैं बताइए। बेसबॉल की जब बात करी जाए, number of player in each side जो है कितने होते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो तो ध्यान रखो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि नंबर ऑफ प्लेयर दोनों साइड जो है नो है ना, नो इसका आंसर है। जैसे ये क्वेश्चन है, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर कहाँ पे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या बताइए। इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन की अगर मैं बात करूँ तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? मॉन्ट्रियल कनाडा इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, उलन बतर जो है ये कैपिटल है कौन सी कंट्री की, बताइए। ये उलन बतर जो है कैपिटल है कौन सी कंट्री की, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तो, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि बेटा अगर उलन बतर की बात करें, जैसे ये नाम आपने, अब आप उलन बतर देख रहे हो, इधर आपको ऐसे ऐसे ऑप्शन मिल रहे हैं, कंबोडिया हो गया, मंगोलिया हो गया, क्या आंसर हो सकता है? नाम थोड़ा सा हिंट कर रहा है कि इस क्वेश्चन का आंसर है मंगोलिया, ठीक है। और ये मंगोल ने भारत पे बहुत बार आक्रमण किया है, तो मंगोलियंस ने, तो वो उलन बतर भी उससे संबंधित रहा है कभी, इतिहास अगर आपने थोड़ा बहुत देखा हो मंगोल्स का, ठीक है। लैंड ऑफ राइजिंग सन किसे कहते हैं? बड़ा आसान है, कौन सी स्टेट को लैंड ऑफ राइजिंग सन कहते हैं? बड़ा बेसिक क्वेश्चन है मतलब ये, है ना। पार्टिसिपेट करो, बताओ आंसर। बेटा इधर 300 एमसीक्यू करने हैं हमें आज, और तसल्ली से पढ़ोगे तो बहुत सारे हो जाएंगे, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर ये है कि भाई अरुणाचल प्रदेश पे क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। ऑब्वियसली जो ईस्ट की तरफ सबसे पहला स्टेट पड़ेगा वही तो राइजिंग जो है सन सिटी कहेंगे या स्टेट कहेंगे, ठीक है। जैतापुर न्यूक्लियर पावर प्लांट कौन सी स्टेट में है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। चलिए जैसे अगर जैतापुर की अगर मैं बात करूं तो इस क्वेश्चन का आंसर है महाराष्ट्र, ठीक है। जैतापुर महाराष्ट्र में जैसे undaunted saving the idea of India, ये किताब के ऑथर कौन है? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए।
चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर पी चिदम्बरम है। ठीक है, क्या है? पी चिदम्बरम। कृष्णपट्टनम पोर्ट की अगर मैं बात करूँ तो कौन सी स्टेट में है कृष्णपट्टनम पोर्ट? इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। पार्टिसिपेट करो, अभी बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे, आज दो घंटे लगाएंगे और बढ़िया से सारे क्वेश्चन जो है करने। एक पूरी पीडीएफ कवर कर लोगे, समझ लो आप एक पूरे क्वेश्चन के सेट को पढ़ चुके हो जो आपके एग्जाम्स में आए हैं। ठीक है, जैसे कृष्णपट्टनम है, इस क्वेश्चन का आंसर है आंध्र प्रदेश। ठीक है, आंध्र प्रदेश इस क्वेश्चन का आंसर बताएगा। वीर सुरेंद्र साई जो स्टेडियम है ये कहाँ पर है, कौन सी स्टेट में बताइए? Where is this Veer Surendra Sai stadium located? बताइए वीर सुरेंद्र साई स्टेडियम जो है कहाँ पे लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों बड़ा आसान, इस क्वेश्चन का आंसर उड़ीसा। ठीक है, जैसे इन विच स्टेट इज ये, अच्छा ये हो गया ना। ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो ये तो फेमस हिमालयास हिमाचल, आंसर क्या होगा बताइए? Himalayas Himachal, great Himalayas national park जो है ये कहाँ पे है? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर है कि ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क कहाँ पे, हिमाचल में है। ठीक है, Hemis high altitude national park कौन सी स्टेट में है बताइए? Where is this Hemis high altitude national park located? Comment करिएगा। चलिए बताइए, ये पार्टिसिपेट करने वाले क्वेश्चन है सारे, जितना प्रैक्टिस हो जाए उतना कर लो। बताओ हेमिस कहाँ पे? हेमिस जम्मू कश्मीर में है क्या? लद्दाख जैसे इसमें ऑप्शन में दे रखा है, क्या हम लद्दाख लगा दें आंसर में? चलिए, क्या हम लद्दाख लगा दें आंसर में? बेटा सुबह ना कल एक स्पेशल मैराथन रखिए, इस बारी करंट अफेयर का मैराथन थोड़ा यूनिक है। ठीक है, सुबह इसलिए थोड़ा सा लेट भी रखा है कि सात बजे के आसपास रखा है, आराम से सात बजे आप ज़रूर देखिएगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट होगा मैराथन। हेमिस का लद्दाख है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख वैसे भी अलग हो चुके, तो आप लद्दाख ही याद रखना। विरूपाक्षा टेम्पल कौन सी स्टेट में बताइए? विरूपाक्षा टेम्पल कौन सी स्टेट में है ना? विरूपाक्षा टेम्पल कौन सी स्टेट में है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों, ध्यान रखना, इस क्वेश्चन का आंसर है कर्नाटका। कर्नाटका इसका आंसर है, विरूपाक्षा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। ठीक है, कर्नाटका इसका आंसर है। चलिए एक और देखते हैं, सोल्व करो। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, समय रहते इसको भी ज्वाइन करना। क्लास के अंत में Aman Sir wifistudy थोड़ा आपके लिए आसान है। Doctor V S Rajasekhar Reddy cricket stadium कौन सी स्टेट में बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलिए ये कहाँ पे, ये थोड़ा सा नया क्वेश्चन हो गया एक और, डॉक्टर वाई एस राजशेखर रेड्डी। वैसे ये जो रेड्डी एंड ऑल आपने सुना है तो वो कहाँ पे है? देखो आप अभी अभी सभी जानते हैं वाई एस जो है जगमोहन, ऐसा आपने कुछ सुना हो तो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर से संबंधित ये नाम है, है ना। तो ये याद रखिएगा डियर। अभी क्लास पूरी लंबी चलेगी, अभी हमें 300 क्वेश्चन पार लगाने हैं, आज हम क्वेश्चन प्रैक्टिस पूरी कर लेंगे। जो भी बच्चे देख रहे हैं, मैं थ्योरी ही पढ़ाता हूँ आपको हमेशा सात बजे, तो बस आज एक क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं। सुबह करंट अफेयर पढ़ लेंगे सात बजे wifistudy में, तीन सौ क्वेश्चन करंट अफेयर के भी हैं, तो सुबह करंट अफेयर भी पढ़ना है सात बजे, अभी ज़रूरी है आपके लिए। राइडर कप किस स्पोर्ट से संबंधित है बताइए? राइडर कप किस स्पोर्ट से संबंधित है? तो आंसर है इस क्वेश्चन का हॉकी। अभी मैंने दोपहर वाली या शाम वाली क्लास में पढ़ाया था, ठीक है, है ना। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, कांचीपुरम टेम्पल प्रसिद्ध है कौन सी स्टेट में बताइए? Kanchipuram temples are damn famous, है ना। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Kanchipuram temple are damn famous, तो आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? ठीक है, तमिलनाडु इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन है, group of monument at Pattadakal, ठीक है, ये कौन सी स्टेट में? पटकडाल खतरनाक तरीके से, ऐसा आप नाम सुने हो तो बताओ आंसर क्या है कि group of monument of Pattadakal की जब मैं बात करूं तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताइएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक, खतरनाक तरीके से पटकडाल। चलिए तो आंसर क्या है? कर्नाटका है क्या? क्या कर्नाटका आंसर लगाएंगे? In that case Karnataka answer लगाएंगे इस क्वेश्चन का। चलिए बताइए। चलिए तो दोस्तों ध्यान रखना, in that case definitely Karnataka answer होगा, है ना, क्योंकि आसान है वैसे क्वेश्चन। चलिए तो कर्नाटका आंसर है। सोल्व करते हैं और क्वेश्चन देखिए, पावरी नाच जो है ये कौन सी स्टेट का नाच है? ठीक है, तो आप समझ सकते हैं ये पावड़ी जो है ये क्या है, ठीक है, बहुत प्रसिद्ध हुआ था बीच में। क्या हो रही है?
चलिए तो ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, महाराष्ट्र इसका आंसर है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पे है? जो राइस रिसर्च से संबंधित इंस्टीट्यूट है ये कहाँ पे है, ठीक है ना। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। पीडीएफ मिलेगी, हंड्रेड परसेंट मिलेगी, आई अश्योर यू पीडीएफ मिलेगी। बस एक कल सुबह करंट अफेयर की क्लास कर लेना, वर्ल्ड अफेयर की वीडियो तो खैर आप सारे ही देखते हैं, तो करंट अफेयर की क्लास देख लेना, उसके बाद पीडीएफ आपको श्योरली मिलनी है, ठीक है। कटक इसका आंसर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। जैसे ये क्वेश्चन है गोल्डन गेट ब्रिज की अगर बात करूँ तो ये कौन सी कंट्री में है, where is this Golden Gate Bridge located? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, कहाँ पर गोल्डन गेट ब्रिज लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताइए। अच्छा क्वेश्चन है ना, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन ये कि गोल्डन गेट ब्रिज जो है ये सन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया में है, ये फेमस भी है, है ना, ये हमें याद भी करना भाई, ये जरूरी है क्वेश्चन। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर है किंशासा कैपिटल है कौन से देश की? बताइए किंशासा कैपिटल है कौन से देश की? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, आंसर है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कोंगो इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, कोंगो इसका आंसर। देखो किंशासा फेमस है इसलिए आपको पता होना चाहिए। जैसे शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है, एससीओ चाइना के द्वारा बनाया गया था। इसके टोटल अगर कंट्री के परमानेंट मेंबर देखा जाए, कितनी कंट्री परमानेंट मेंबर है इस ग्रुप की, तो बताइए कितनी कंट्री जो है परमानेंट मेंबर है इस ग्रुप की, बताइए, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आठ इसका आंसर है। वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे इसका आंसर क्या होगा बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जैसे ये वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे वैसे भी आपको पता होना चाहिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। साइंस के क्वेश्चन कब लाओगे बेटा? अभी साइंस के क्वेश्चन आएंगे, पहले आप ये पढ़ लो, इस पे फोकस करो और कल करंट अफेयर पढ़ लेना, कल का करंट अफेयर इसी के जैसा, ठीक है, है ना, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, उन्नीस अगस्त है ह्यूमैनिटेरियन का, इस क्वेश्चन का आंसर उन्नीस अगस्त इसका आंसर है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, जैसे रेड क्रॉस की अगर मैं बात करूं तो international committee of red cross जो है, ठीक है, ये कहां पर इसके हेडक्वार्टर है, ठीक है।
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है लकी, पूरी क्लास देखनी चाहिए। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जनेवा स्विट्जरलैंड इसका आंसर। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, जैसे कह रहे Saurashtra cricket association stadium, Saurashtra location है बहुत फेमस, ठीक है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। डीएल जो भी तैयारी करनी है सात बजे wifistudy पे, आपको वैसे वैसे ही बता रखा है wifistudy पे सात बजे पढ़ना स्टार्ट कर दो। ये ये टाइमिंग पे तो चलो खैर आज मैं स्पेशली पढ़ा रहा हूँ और ज़रूरी भी है कि आप फिर सात बजे पढ़ भी पाएँ, ठीक है, हैबिट बनाओ, ठीक है। और इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सुरस्त्रा क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम कहाँ पे है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? गुजरात, ठीक है, गुजरात है। मैन ऑफ पीस ये हुआ था क्वेश्चन, लेकिन हाँ आपको पता होना चाहिए, ठीक है। बताइए मैन ऑफ पीस किसे कहा जाता है, किन्हें कहा जाता है? तो बाल गंगाधर तिलक तो खैर नहीं होंगे भाई, लाल बहादुर शास्त्री जी हैं, है ना। वर्ल्ड अफेयर के करंट अफेयर वीडियो तो देखना, लेकिन कल सुबह एक मतलब होता ना कि कभी कभी हमें 300-400 क्वेश्चन करंट अफेयर के रिवाइज कर लेने चाहिए, वो आप समझ लो, आप वो रिवीजन करोगे टॉप 300 क्वेश्चंस का करंट अफेयर के वन लाइनर फॉर्मेट में होंगे, वो कर लेना। जैसे अब ये कह रहा है कि भैया एक जुलाई को क्या ऑब्जर्व करते हैं, बताइए क्या ऑब्जर्व किया जाता है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन, एक जुलाई को क्या ऑब्जर्व किया जाता है? चलिए एक जुलाई को दोस्तों क्या ऑब्जर्व किया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर है डॉक्टर्स डे, ठीक है। इस बारी डॉक्टर्स डे पे जो है एक जुलाई को बहुत सारे रिकॉग्नाइज भी किए गए थे डॉक्टर्स कोरोना वायरस में, जिन्होंने ठीक है अपने जो है सर्विसेज दी हैं। बेल्जियन किंग कप जो है किस स्पोर्ट्स से संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा। ये जो कप है कौन से स्पोर्ट्स से संबंधित है, कमेंट करिए, ये कप जो है ये किस स्पोर्ट्स से संबंधित है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। चलो तो आंसर है इस क्वेश्चन का, ये वुमेन जो है टेनिस से संबंधित है। एक और question, what is the currency of Myanmar, what is the currency of Myanmar, Myanmar की करेंसी क्या है, है ना। एक अच्छा क्वेश्चन है कि जो म्यांमार की करेंसी है वो क्या है, तो दोस्तों आंसर है क्यात। ये फेमस भी है, क्यात जो है म्यांमार की करेंसी है, बहुत ही आसान, ठीक है, बहुत ही आसान। एक और क्वेश्चन देखिए, कमेंट करेगा, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। ज्यूरिख एयरपोर्ट इंटरनेशनल कौन सी कंट्री में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ज्यूरिख इंटरनेशनल एयरपोर्ट। चलिए स्विट्जरलैंड इसका आंसर है, ठीक है बेटा। न्यू बैच कल शाम को सात बजे wifistudy पे स्टार्ट होना है, ठीक है। पूरा ssc और बाकी सभी एग्जाम्स की तैयारी हो रही है, तो आप कर लेना। हवाना कैपिटल है किस देश की? Easy question, very easy question, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? हवाना जो है कौन से देश की ये जो है कैपिटल है? सरल सवाल है, मेरे हिसाब से बहुत सारे बच्चे जानते होंगे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हवाना किस देश की कैपिटल है? चलिए तो दोस्तों हवाना किस देश की कैपिटल है, इस क्वेश्चन का आंसर है क्यूबा, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? क्यूबा इसका आंसर है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्यूबा इसका आंसर है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? क्यूबा इसका आंसर इंपॉर्टेंट। चलिए बताइए, कैलाश सत्यार्थी नोबेल पुरस्कार जीते थे, बच्चों को इन्होंने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है चाइल्डहुड, ठीक है। तो नोबेल पुरस्कार किस फील्ड में जीते थे? आंसर क्या है इस क्वेश्चन? कुछ क्वेश्चन आसान भी आते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छी बात है, आसान मुश्किल सब कुछ पढ़ो, एवरेज, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना। जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि ये तो नोबेल प्राइज पीस में जीते थे। इस क्वेश्चन का सोल्व करो, ये हो गया क्वेश्चन स्किप। पंथी डांस कौन सी स्टेट का फोक डांस है? पंथी डांस जो है कौन सी स्टेट का फोक डांस है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताएं। पंथी डांस कौन सी स्टेट का फोक डांस है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो जैसे इस क्वेश्चन का आंसर है कि भाई पंथी डांस जो है कौन सी स्टेट का फोक डांस है? छत्तीसगढ़ का, छत्तीसगढ़ का है फोक डांस, छत्तीसगढ़ का है फोक डांस। और जैसे largest river island in the world, पूरी दुनिया का सबसे लार्जेस्ट रिवर आइलैंड कौन सा है? कमेंट करिएगा, पूरी दुनिया का सबसे लार्जेस्ट रिवर आइलैंड कौन सा है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और दोस्तों पूरी दुनिया का जो लार्जेस्ट रिवर आइलैंड है वो कौन सा है? मजूली आइलैंड, ठीक है, मजूली आइलैंड है। कह रहा है डिब्रूगढ़ असम में है, सवाल ये पूछा जा रहा है कौन सी नदी के किनारे, ठीक है, डिब्रूगढ़ असम में है, कौन सी नदी के किनारे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
ठीक है, चलो तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ब्रह्मपुत्र इसका आंसर है। ठीक है, जैसे world wide fund for nature, ये हो गया ग्लैंड स्विट्जरलैंड, इसका आंसर स्किप मारूंगा क्वेश्चन। वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे, ये अच्छा क्वेश्चन है, बताइए किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे? बताइए किस दिन हम वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे जो है ऑब्जर्व करते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बताइए किस दिन हम वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे ऑब्जर्व करते हैं? इंपॉर्टेंट है यार, क्वेश्चन आ सकता है कि भाई वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे हम किस दिन ऑब्जर्व करते हैं? 20 अक्टूबर को। ठीक है, 20 अक्टूबर को किया जाता है वर्ल्ड ऑस्टियोपोरोसिस डे ऑब्जर्व। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, है ना। वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है बताइए? वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर 10 अक्टूबर है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 10 अक्टूबर इसका आंसर। ऐसे ही 10 तारीख को एक और भी ऑब्जर्व किया जाता है, वो क्या ऑब्जर्व किया जाता है बताइए, है ना? और क्या ऑब्जर्व किया जाता है? चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बेटा आज बहुत लंबी क्लास चलनी है आज आपकी, ठीक है। जवाई डैम जो है कहाँ का डैम है, कौन सी स्टेट का डैम है, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है। आज लंबी क्लास चलेगी, आप अगर कंटिन्यूटी बना रहे हैं तो आज आप समझ लो बहुत क्वेश्चन होने हैं, ठीक है। और फिर बाकी सुबह करंट अफेयर तो हर कोई बच्चा देखना। जैसे इस क्वेश्चन का आंसर क्या राजस्थान हो सकता है, क्या इस क्वेश्चन का आंसर राजस्थान हो सकता है? तो ध्यान रखिएगा राजस्थान इसका आंसर है। ऐशबाग स्टेडियम कौन सी स्टेट में है बताइए? ऐशबाग स्टेडियम जो है कौन सी स्टेट में है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए? ऐशबाग स्टेडियम कौन सी स्टेट में है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? अच्छा क्वेश्चन, ठीक है, आने लायक क्वेश्चन। चलिए देखो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि ये मध्य प्रदेश में है ऐशबाग स्टेडियम, है ना। Headquarter international red cross and red crescent movement जो है ये जो है किस शहर में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? International red cross and red crescent movement. चलिए तो बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? इस क्वेश्चन का आंसर है ये, ठीक है, जनेवा स्विट्जरलैंड इसका answer. In which state is Gatha fall located? बताइए where is Gatha fall located? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Where is this Gatha fall located? इस क्वेश्चन का आंसर अच्छा क्वेश्चन है कि भाई गाथा फॉल कहाँ पे लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? तो आंसर है इस क्वेश्चन का, ठीक है, मध्य प्रदेश इसका आंसर है। एक which city is known as litchi city, बताइए कौन सी सिटी को लीची सिटी कहते हैं? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार ये। चलिए, लीची सिटी किसे कहते हैं? मुजफ्फरपुर को कहते हैं क्या? फेमस है क्या मुजफ्फरपुर? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर यही है, बड़ा फेमस लीची है, सबसे फेमस लीची है पूरे इंडिया में मुजफ्फरपुर का। महावीर स्टेडियम जो है एक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स है। अब ये महावीर स्टेडियम कहाँ पर लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या बताएंगे? ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तो इस क्वेश्चन का आंसर है हरियाणा। ठीक है, हरियाणा इस क्वेश्चन का आंसर। टमाटो फेस्टिवल जो है कौन सी जो है कंट्री का फेस्टिवल, जैसे मैंने आपको अनियन फेस्टिवल का भी बताया, ठीक है, और बाकी सभी फेस्टिवल भी बताए, तो इस क्वेश्चन का आंसर भी बता देते हैं। आंसर इस क्वेश्चन का स्पेन। ठीक है, टमाटो एंड ऑनियन जो है पता होना चाहिए। फेमस डेजर्ट दस्ते-उल-लुत जो है ये कहाँ पर है? दस्ते-उल-लुत जो है ये कहाँ पर है? ठीक है।
चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, पार्टिसिपेट करो, है ना, अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बेटा? अभी बहुत सारे क्वेश्चन करेंगे। आज पॉलिटी की क्लास नहीं हुई बेटा, मैंने कहा था कि आज यूट्यूब पे क्लास चलेगी, लेकिन कल पूरा मैराथन है, फुल मैराथन है पूरा। तो आंसर ईरान इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए किमसार फोर्ट कौन सी स्टेट में है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Where is Khimsar fort located? बताइए कहाँ पर लोकेटेड है किमसार फोर्ट? चलिए तो किमसार फोर्ट कहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? राजस्थान में, ठीक है। फोर्ट के क्वेश्चन ज्यादातर राजस्थानी आंसर होता है। What is the currency of Philippines? Philippines का करेंसी क्या है बताइए, what is the currency of Philippines? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलो देखो फिलीपींस का करेंसी की अगर मैं बात करूं कि भाई फिलीपींस का करेंसी क्या है, तो आंसर है इस क्वेश्चन का पैसो, ठीक है, पैसो इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, what is the national animal of Andhra Pradesh? Andhra Pradesh का नेशनल एनिमल क्या है बताइए, आंध्र प्रदेश का नेशनल एनिमल क्या है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, तो इस क्वेश्चन का आंसर ये है ब्लैक बक। एक और क्वेश्चन सोल्व करते हैं। कालबेला डांस है, देखो ये तो बड़ा फेमस है, यूनेस्को साइट्स में से एक लिस्ट में आता है यूनेस्को की, तो कालबेला तो फेमस है। कालबेला है कहाँ पे बताइएगा सारे के सारे, वेयर is Kalbelia, है ना, कालबेला है कहाँ पे? तो इस क्वेश्चन का आंसर, ये डांस कहाँ का, राजस्थान का डांस है, अभी हुआ था ये क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। बीजू पटनायक इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जैसे बीजू पटनायक नाम प्रसिद्ध है, सीएम का नाम था, और अभी भी आप सुनते होंगे उड़ीसा में बड़ा फेमस है कि बीजू पटनायक नाम बड़ा फेमस है उड़ीसा में, है ना। तो शायद हम बड़े आसानी से इस क्वेश्चन का आंसर लगा सकते हैं क्योंकि इसका आंसर उड़ीसा होगा। चलिए एक और, my life my country my life autobiography है किसकी, फेमस व्यक्ति हैं, ठीक है, बहुत फेमस, हालांकि प्रधानमंत्री के पद पर नहीं बने आज तक, लेकिन ट्राइड is best. चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर लाल आ, लाल कृष्ण आडवाणी जो है वो है, ठीक है, बीजेपी के, ठीक है। उड़न परी किसे कहा जाता है भारत की, भारत के उड़न परी किसे कहा जाता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मतलब भारत उड़न परी किसे कहा जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए।
ठीक है, उड़न परी किसे कहा जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तो एक महत्वपूर्ण सवाल कहेंगे हम इसे, तो आंसर है पीटी उषा। सोल्व करें, बताइए गिर फॉरेस्ट नेशनल पार्क कहाँ पे? अरे where is Gir forest national park located? Comment करिएगा where is Gir forest national park located, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? ठीक है, चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर गुजरात है ना। कह रहा है वर्ल्ड ब्लड डोनर डे जो है किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, ब्लड डोनर डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है ये अभी लेटेस्ट हमने 14 जून के जो कंटेंट को भी पढ़ा था, मैंने एक static gk के पोर्शन में कराया था अलग से। रोहार ऑफ इंडिया किस रिवर वैली को कहा जाता है, कौन सी रिवर वैली है जिसे रोहार ऑफ इंडिया कहा जाता है? अभी जो भी बच्चा आ रहा है बेटा, अभी तो क्लास समझ लो स्टार्ट हुई है, ठीक है, डोंट वरी, मैं आपकी क्लास को अभी दो घंटे और स्टार्ट लगाने वाला हूँ और आगे तक, क्योंकि देखो मुझे लगता है कि हमें इस समय यही समय मिलता है जिसमें हम शांति से पढ़ सकते हैं, आपको डिस्टर्बेंस कम है और मुझे पढ़ाने में भी बहुत मज़ा आता है रात को। तसल्ली से पढ़ो आराम से। दामोदर इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, what is the nick name of the city of Panipat? Panipat city जो है इसका निक नेम क्या है, जल्दी से बताइए। चलिए पानीपत सिटी का निक नेम क्या है, तो सिटी ऑफ वेवियर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जैसे ये क्वेश्चन है कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम कहाँ पर है, कौन सी स्टेट में कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम लोकेटेड है, बताइए क्या कौन सी स्टेट में कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम लोकेटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो दोस्तों ध्यान रखना है, इस क्वेश्चन का आंसर मध्य प्रदेश है। सोल्व करेंगे और बताएं, ठीक है। बगलीहार डैम जम्मू कश्मीर में है, कौन सी नदी के ऊपर? जैसे ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बगलीहार डैम जम्मू कश्मीर में कौन सी नदी के ऊपर, ठीक है। चनाब और छोड़ो, क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आसान ही है। गुरु रामदास जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, बेटा अभी मैं मैं मोस्ट प्रोबेबली आपकी टॉपिक वाइज के कंटेंट को लगाने वाला हूँ यहाँ पे, क्योंकि मुझे लगता है कि हमें और भी कंटेंट पढ़ना चाहिए, पूरा कंटेंट पढ़ना चाहिए। 300 क्या 400 क्वेश्चन पढ़ लेने चाहिए आज की इस क्लास में, ठीक है। अच्छा, कौन कौन तैयार है 400 क्वेश्चन पढ़ने के लिए? मैं अगर इस क्लास को 2 से 3 बजे तक पहुंचा दूं सुबह, पढ़ लोगे? है हिम्मत? डरे क्या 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 लाइन बोलते हैं, मैं झुकेगा नहीं ऐसा। ओहो, माइक का नुकसान हो गया। तो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? श्री गुरु रामदास इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पे? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? पंजाब इसका आंसर है, ठीक है। चलिए पंजाब इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, सोल्व करिएगा। जैसे ये देखो, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? देखो ये सारे क्वेश्चन नए आए हैं, जैसे ये स्टैंडर्डाइजेशन का क्वेश्चन हमें नहीं पता था पहले। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? जनेवा स्विट्जरलैंड इसका आंसर है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देखो, सोल्व करते रहो। ये टेलीग्राम चैनल सबसे आखिर में ज्वाइन करने का मौका मिलेगा अभी आपको, अभी नहीं करना कुछ भी, अभी पढ़ना है sir. Father of Indian comic book जो है ये किन्हें कहा जाता है? बड़ा प्रसिद्ध नाम रहा है, ठीक है। चाचा चौधरी ऑप्शन मैंने दे रखा बस, बाकी तो प्रसिद्ध नाम है ही है, ठीक है। अनुप सिन्हा, अनंत पाई बड़ा फेमस नाम है, Anant Pai is very famous name among these ना, अनंत पाई वेरी फेमस। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तो आनंद पाई इसका आंसर है। जैसे ये क्वेश्चन वर्ल्ड पोस्ट डे अगर मैं बात करूँ तो इसकी डेट क्या है? आज के समय में कोई पोस्ट नहीं करता, ठीक है। अभी वैसे भी जो है आज क्या तारीख है, 7 है ना, तो वीक तो स्टार्ट हो गया है, ठीक है। अब पोस्ट थोड़ी होंगे, समझ रहे हो ना आप, क्या होगा, धड़ल्ले से मैसेज। आंसर है इस क्वेश्चन का 9 अक्टूबर इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, करनाल सिटी जो है कौन सी स्टेट में है? बड़ा आसान है, फेमस है, ठीक है। Welcome to Karnal, ठीक है। स्टेट में एंटर करते ही लिखा हुआ मिलता है। बताइए हरियाणा लिखेंगे, पंजाब लिखेंगे, क्या लिखेंगे बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? ऑब्वियसली हरियाणा है, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, हरियाणा इसका आंसर है। पार्टिसिपेट करो, करते जाओ, 2-3 घंटे पढ़ेंगे अभी हम। ये हो गया है क्वेश्चन, इसका स्पेसिफिक आंसर क्या है बताइए। ये क्वेश्चन हो गया है, टेलीविजन 21 नवंबर दे रखा है ऑप्शन में, क्या आंसर सही है? ठीक है, 21 नवंबर दे रखा है, क्या आंसर सही है? चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का 21 नवंबर। देखो वेमडान लेक बड़ी फेमस लेक है, ये कहाँ पर सिचुएटेड है बताइए? Vembanad lake is very famous lake, तो ये कहाँ पर सिचुएटेड है जल्दी से बताइए।
देखो वेमडान लेक एक क्याल लेक है, क्याल, क्याल समझते हो? क्याल केरला की स्पेशल लेक्स होती हैं जो कि एक तरीके से कह सकते हैं आइलैंड की ऐसी शेप बनाती है, इस तरीके की शेप बनाती है, ठीक है, ये बड़ी फेमस है, ठीक है। आंसर क्या इस क्वेश्चन का ये है। बताइए हंगरी कैपिटल सिटी है कौन सी स्टेट की? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। हंगरी कैपिटल करेंसी है जो है कौन सी, हंगरी की कैपिटल करेंसी क्या है, सॉरी हंगरी की कैपिटल करेंसी क्या है बेटा, पार्टिसिपेट करो बढ़िया से, ठीक है। आपका पार्टिसिपेशन है जिसकी वजह से हम जो है क्लास को बहुत लंबा लेके जाने वाले हैं और बढ़िया से पढ़ाने वाले हैं आपको सब कुछ। जैसे अब इसकी बात करूँ, हंगरी की कैपिटल करेंसी क्या है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है कि भाई हंगरी बुदापेस्ट लिखा है एक तो ना, देखो बुदापेस्ट लिखा है, क्या आंसर इसका बुदापेस्ट होगा? क्या इस क्वेश्चन का आंसर बुदापेस्ट है? चलो तो बुदापेस्ट फॉरेन जो है इसका आंसर है, एक अच्छा क्वेश्चन है। जैसे कह रहा संतोष ट्रॉफी, ये हुआ था क्वेश्चन तो आपको आना चाहिए क्वेश्चन, बताइए आंसर क्या है। संतोष ट्रॉफी किस स्पोर्ट से संबंधित है? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर फुटबॉल है, फुटबॉल है ना। देखो फुटबॉल से संबंधित बहुत सारे कप आपने सुन लिए होंगे, रोवर कप हो गया, संतोष ट्रॉफी हो गया, डोरेंड एंड ऑल, सब कुछ याद रखना आपको, प्रैक्टिस करते रहो बाकी चीज़ों की भी। चलिए इस क्वेश्चन का पोर्टो नोवो कैपिटल है किस देश की, बताइए पोर्टो नोवो किस देश की कैपिटल है, कमेंट करिएगा पोर्टो नोवो किस देश की कैपिटल है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि भाई पोर्टो नोवो किस देश की कैपिटल है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलो तो याद रखेंगे आंसर क्या है इस क्वेश्चन का कि पोर्टो नोवो बेनिन है ना। जैसे ये क्वेश्चन सोल्व करो, कह रहा तरताली फोक डांस है कौन सी स्टेट का, तरताली कौन सी स्टेट का फोक डांस है, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बताइए तरताली कौन सी स्टेट का फोक डांस है। चलिए दो तरताली जो है कौन सी स्टेट का फोक डांस है, मध्य प्रदेश इसका आंसर है, मध्य प्रदेश इसका आंसर तरताली। जैसे अभी हमने टिपानी का गुजरात वाला याद किया ना, वैसे तरताली का मध्य प्रदेश याद रखो, ठीक है, है ना। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ये इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। ना मेरी ना तेरी हम सुनेंगे कहाँ की, उड़ीसा और असम और वेस्ट बंगाल, ऑप्शन में दे रखा है। असम आंसर है क्या, क्या इस क्वेश्चन का आंसर असम है? नामेरी नेशनल पार्क कहाँ पे है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
मतलब where is Nameri national park located? Comment करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, where is Nameri national park located? तो आंसर इस क्वेश्चन का, तो इस क्वेश्चन का आंसर असम है। The day I stop drinking milk इस किताब के ऑथर कौन है? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ट्विंकल खन्ना, कपिल सिब्बल, रतन टाटा एंड सुधा मूर्ति जी। बताइए आंसर क्या होना चाहिए इस क्वेश्चन का कि the day I stop drinking milk जो है ये किताब के ऑथर कौन है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सुधा मूर्ति इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, where is Greenfield international stadium located? बताइए ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम कहाँ पर लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम कहाँ पे लोकेटेड है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? एक अच्छा क्वेश्चन आंसर है इस क्वेश्चन का केरला। ठीक, केरला इसका आंसर है। जैसे कह रहे हैं कि भाई United Nation Environment Programme UNEP की अगर मैं बात करूँ तो इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे? तो बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए बताइए यूएनईपी के हेडक्वार्टर कहाँ पे? अब इसमें नैरोबी दे रखा है एक ऑप्शन में, क्या नैरोबी इसका आंसर है? क्या इस क्वेश्चन का आंसर नैरोबी है? बताइए क्या इस क्वेश्चन का आंसर नैरोबी है? चलो इंपॉर्टेंट है, नैरोबी इसका आंसर है। एक और question solve, world custom organisation के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन यार ये, वर्ल्ड कस्टम हेडक्वार्टर जो है कहाँ पे? वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन जो है इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ध्यान रखना, आंसर ब्रूसल बेल्जियम है। Brussels Belgium very famous, Brussels Belgium, Belgium is a Brussels is a cockpit of Europe है ना, बेल्जियम। और ये नाटो के हेडक्वार्टर भी यहीं पे। अभी नाटो फिर दोबारा जो है क्वेश्चन करंट अफेयर में रह रहा है नाटो का, ठीक है, रशिया यूक्रेन की वजह से। वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर कहाँ पे बताइए? वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन जो है इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? चलिए तो ध्यान रखना, जैसे ये क्वेश्चन है कि भाई इसके कस्टम के हेडक्वार्टर कहाँ पे है, कस्टम जो है ठीक है ब्रूसल बेल्जियम है। अभी हुआ ये क्वेश्चन, लेकिन आप थोड़ा सा रिवीजन कर लेना उस चीज़ों का। और अगर मैं बात करूँ हॉपमैन कप स्पोर्ट्स का कप जो है ये किस खेल से संबंधित है? बताइए हॉपमैन कप किस खेल से संबंधित है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन?
चलिए जैसे ये है कि भाई होपमैन कप जो है किस खेल से संबंधित है, आंसर है इस क्वेश्चन का टेनिस, ठीक है। जैसे क्वेश्चन ये भी देख लो यार, गोरखपुर सिटी सिचुएटेड है कौन सी नदी के किनारे, गोरखपुर कौन सी नदी के किनारे सिचुएटेड है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। गोरखपुर कौन सी नदी के किनारे सिचुएटेड है, अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए जैसे अब गोरखपुर बड़ा फेमस है, अब इसमें राप्ती एक ऑप्शन में दे रखा है, ठीक है, राप्ती का क्वेश्चन है ना। अमरनाथ जम्मू कश्मीर छोड़ूंगा, स्किप करूंगा, आसान क्वेश्चन है क्योंकि राजाजी कोंदेव स्टेडियम जो है बेटा कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए। दादाजी कोंदेव जो, ठीक है, कोंदेव जो स्टेडियम है ये कहाँ पर है, कौन सी स्टेट में, जल्दी से बताइए। बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है, ये कहाँ पे कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए, कौन सी स्टेट में। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा सा मुश्किल भी है, ये सारे प्रैक्टिस कर लो, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना चीज़ें आसान लगेंगी। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, चलिए तो आंसर महाराष्ट्र है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन महाराष्ट्र इसका आंसर। कह रहे लक्षद्वीप आइलैंड जो है ये सिचुएटेड है कहाँ पे, बताइए। लक्ष्य ऑब्वियसली देखो अपना ये इस तरफ अरेबियन सी की तरफ है, अरेबियन सी इसका आंसर। एक और क्वेश्चन है, ये दोलू कुंतिया पॉपुलर फोक डांस है, ठीक है, कौन सी स्टेट का, दोलू कुंतिया जो है पॉपुलर फोक डांस है कौन सी स्टेट का, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो बताइए आंसर क्या है, दोलू कुंतिया जो है पॉपुलर फोक डांस है, है ना, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। मैडम मैं बहुत लंबी क्लास लेने वाला हूँ, ठीक है, सब्र रखो, फ़ायदा ज़्यादा होगा। जो सब्र रखेगा, जिसको ज़्यादा पढ़ने में इंटरेस्ट है भाई वही रुकेगा, और जो रुकेगा उसका फ़ायदा ज़्यादा है। ये सिंपल सी बात है। हम तो अभी लगातार पढ़ाएंगे, आज मन कर रहा है पढ़ाएं आपको फुल कर्नाटका क्वेश्चन पे क्वेश्चन करा दें आपको आज। उकई डैम गुजरात में है, कौन सी नदी के किनारे, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
अमित मज़े के लिए पढ़ाई जो है किसी काम की नहीं है आपके, ठीक है, मज़े के लिए कभी मत पढ़ें, फॉर सक्सेस पढ़ें, फॉर ठीक है, फॉर गवर्नमेंट जॉब पढ़ रहे हैं ना। तो उकाई डैम गुजरात में है, तापी नदी, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन देखिए, जैसे कह रहा फागली फेस्टिवल कौन सी स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है, बताइए। फागली फेस्टिवल बड़े फेमस फेस्टिवल में से एक है, जैसे बिहू एंड ऑल, है ना। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए। फागली फेस्टिवल कौन सी स्टेट का फेस्टिवल है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर है कि ये फागली क्या है, तो हिमाचल प्रदेश का फेस्टिवल है, है ना, है ना। चलिए, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ये है इस क्वेश्चन का आंसर। एक और क्वेश्चन देखिएगा, उज्जैनी डैम जो है, जिसको अभी मैं टॉपिक वाइज भी स्टार्ट कराऊंगा इसी क्लास में, ठीक है, जो बेहतरीन पंद्रह टॉपिक है वो मैं आज खत्म करा दूंगा, ठीक है, रात की इसी क्लास को कंटिन्यू करा के। भीमा डैम, इसका आंसर क्या होगा? उज्जैन डैम और जिसको भीमा डैम भी कहते हैं, ये कौन सी स्टेट में, कमेंट करिएगा। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी से बताइए। उज्जैनी डैम जो, जिसको भीमा डैम भी कहते हैं, ये किस स्टेट में है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, तो इस स्टेट का आंसर क्या है दोस्तों, महाराष्ट्र है आंसर, महाराष्ट्र। सोल्व करें। खुद नाच, खुद नाच फेमस है, ठीक है, बताइए आंसर क्या है। हिंट जो है मेरा खुद का हिंट है, ठीक है, जम्मू कश्मीर इसका आंसर, आसान क्वेश्चन। जवाहर सागर डैम जो कि राजस्थान में है, कौन सी नदी के ऊपर? ये क्वेश्चन दिक्कत होती है इसमें कि भाई नदी का जब पूछ लेते हैं ना तब दिक्कत होती है। जैसे जवाहर सागर डैम फेमस जो है किस नदी पे है, बताइए, बताइए। जवाहर सागर डैम जो कि फेमस है वो किस नदी पे है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का आंसर है चंबल, चंबल इसका आंसर। एक और क्वेश्चन सोल्व करें। Which among the following national park was previously known as Hailey national park? बताइए कौन से नेशनल पार्क को इससे पहले जो था, ये नेशनल पार्क का क्वेश्चन वैसे भी आ सकता है, ठीक है, हैले नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था। बड़ा इंपॉर्टेंट है ये, करंट अफेयर में भी रहा है, ठीक है। बताइए कौन से नेशनल पार्क को पहले हैले नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता था? Important question, Hailey national park के नाम से किस नेशनल पार्क को जाना जाता था?
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, ध्यान रखना इस क्वेश्चन का आंसर ये है, ठीक है, जिम कॉर्बेट। और ये जिम कॉर्बेट पे करंट अफेयर भी आया है, ये क्वेश्चन ध्यान रखना, ठीक है, जिम कॉर्बेट पे करंट अफेयर भी आया है, इसका ध्यान रखना, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बीजू, ये हो गया क्वेश्चन, ठीक है, पढ़ लिया Orissa. Indian air force day किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है बताइए? इंडियन एयरफोर्स डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है बताइए? देखो एयरफोर्स में कितने वर्ड हैं? तो आंसर है इस क्वेश्चन का आठ है, इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है, तीन तीन छः और सात आठ, ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का आठ। ऐसे नेवी के चार हैं तो चार ही तारीख को नेवी डे ऑब्जर्व किया जाता है, और आर्मी का पंद्रह वैसे भी कॉमन है। उबर कप जो है आ, किस <laughs> जो है स्पोर्ट्स से संबंधित है बताइए? उबर कप किस स्पोर्ट्स से संबंधित है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन बताइए, आंसर क्या है? उबर कप किस स्पोर्ट्स से संबंधित है? चलिए उबर कप किस स्पोर्ट्स से संबंधित है? आंसर है बैडमिंटन। चलिए एक और क्वेश्चन, ए करतोम कैपिटल है कौन सी कंट्री की? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, है ना, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? करतम जो है ये कैपिटल सूडान का। एक और क्वेश्चन देखिएगा, Who was the first Indian sports person to win the Padma Vibhushan? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए? First Indian sports person to win the Padma Vibhushan, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताएं।
है ना। जैसे अगर मैं बात करूं कि भाई स्पोर्ट्स पर्सन जो पद्म विभूषण जीत रहे फर्स्ट वन, तो आंसर विश्वनाथन आनंद है। ऐसे ही जो है क्या बोलते हैं खेल रत्न भी जो है सबसे पहले ये इन्हीं को मिला था, बहुत फेमस नाम है। मयानी बर्ड सेंचुरी कौन सी स्टेट में, बताइए आंसर क्या है, बताइए मयानी बर्ड सेंचुरी कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? महाराष्ट्र इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, ठीक है, कामाख्या टेम्पल जो है कौन सी स्टेट में, कामाख्या टेम्पल कौन सी स्टेट में? तो दोस्तों ध्यान रखना आंसर है असम, इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन, जैसे नटराज टेम्पल की बात करी जाए तो ये कौन सी स्टेट में है, बताइए। ये नटराज टेम्पल बड़ा फेमस है, तमिलनाडु में है क्या, बताइए क्या तमिलनाडु में है, जल्दी से बताइएगा, बताइए। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर ये है तमिलनाडु। एक और क्वेश्चन देखिए, मैंने बता रखा है इंपॉर्टेंट, कुंडकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट कौन सी जो है स्टेट में, है ना। जैसे कुंडकुलम की अगर मैं बात करूं तो कौन सी स्टेट में है न्यूक्लियर पावर प्लांट, ये फेमस में से एक है, तो इस क्वेश्चन का याद रख लेना, तमिलनाडु इसका आंसर है। प्रैक्टिस करते जाओ, जितने क्वेश्चन आप प्रैक्टिस हो रहे हो उतना फायदा। जैसे एन डेजमन जो है ये कैपिटल है कौन से देश की, बताइए एन डेजमन कौन से देश की कैपिटल है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए, बताइए। प्रोबेबली इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि एन डेजमन कौन से देश की कैपिटल है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, ध्यान रखना, इस क्वेश्चन का आंसर चार है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये है। जैसे ये सीरीज तो बेटा आप देख ही लेना, सात बजे की सीरीज भूलना मत। बर्तुकला खान स्टेडियम कहाँ पे, where is this Barkatullah Khan stadium located? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, कहाँ पे बर्तुकला खान स्टेडियम है ना, बताइए आंसर क्या है बेटा। पीडीएफ मैं प्रोवाइड कराऊंगा, पीडीएफ की आप जब पढ़ रहे हो तो पीडीएफ तो आपको मिलेगी, शायद आपको चाहिए तो मैं इस क्लास के बाद भी डाल दूं, लेकिन कल अपन लोगों ने सात बजे करंट अफेयर की महासीरीज रखी है wifistudy पे, पूरे दो सौ वन लाइनर होंगे अच्छे खासे, सात बजे सेवन ए एम पे, उससे पहले स्टार्ट करा दूंगा थोड़ा सा, वो देख लेना यार, वो उसके बाद पीडीएफ जरूर मिल जाएगी। जोधपुर इसका आंसर है। कह रहा है भाई boundary line demarcating the north और south Vietnam, north south Vietnam के बीच का पहला लाइन कौन सा है? चल तो आंसर है इस क्वेश्चन का सेवनटीन्थ पैरेलल इसका आंसर। वेस्टर्न घाट अगर मैं बात करूं, ये does not transfer with which of the following state. Western Ghat कौन सी स्टेट, देखो इधर अगर मैं बात करूं ये ईस्टर्न घाट है, ये वेस्टर्न घाट है, अब इसमें से कौन सी स्टेट नहीं होगी? आंध्र प्रदेश तो इधर है, आंध्र प्रदेश तो इधर है, ईस्ट की तरफ है, तो वो वेस्टर्न घाट में क्या कर सकता है, है ना। तो आंसर इसका आंध्र प्रदेश है, बड़े कॉमन सा है, मैप की बात है बस, है ना। बताइए इस क्वेश्चन है, देवी तलब मंदिर जो है कहाँ पे है? पंजाब में है क्या ये? बताओ, वैसे आप बताओ थोड़ा सा, इतना बहुत ज़्यादा फेमस नहीं है लेकिन फिर भी मे बी पॉसिबली क्वेश्चन आपको मिल जाए। पंजाब में है क्या? चलो तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, पंजाब ही इसका आंसर है। उलुरु सैंडस्टोन जो है फेमस है कौन से कंट्री में? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, उलुरु सैंडस्टोन कहाँ पे, कौन से देश में फेमस है? चलो तो आंसर है इस क्वेश्चन का ऑस्ट्रेलिया, है ना। कौन फॉल कहाँ पे है बताइए भाई, कहाँ पे है कौन फॉल? कौन फॉल कहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
है ना। तो दोस्तों कोनफोल कहाँ पे है? ये महाराष्ट्र में है ना। तो इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना। तो राष्ट्र के हर कोने कोने तक जो है पानी की सुविधा पहुंचनी चाहिए। तो बस ऐसा याद रखो, राष्ट्र के हर कोने कोने तक जलप्रपात से पानी की सुविधा पहुंचनी चाहिए, है ना। ये इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। एस के धाकड़ दोस्त, फ्यूचर तुम्हारा है, इसे बर्बाद ना करो, पढ़ाई पे ध्यान दे लो। इस इस समय भी जो अगर आप हो ऑनलाइन तो पढ़ाई पे ही ध्यान दो, काम आएगी आपके, ठीक है। ज़रूरी इंटरनेशनल एयरपोर्ट मेघालय इसका आंसर है। ये पढ़ा दिया मैंने, चलो कोई नहीं। मटुकाड़ी डांस जो है ये फेमस डांस है, किस स्टेट का डांस है, ठीक है। आंसर क्या है? वेयर is मतलब फेमस डांस है तो बताइए कहाँ का मटुकाड़ी डांस, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। हम्म इंपॉर्टेंट है, आता नहीं है किसी को बस। मटुकाड़ी डांस कहाँ का डांस है, फेमस वन, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन। चलते इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों गुजरात। अच्छा सुबह करंट अफेयर कौन पढ़ने वाला है? लेट सात बजे स्टार्ट कर रहा हूँ, लेट है मेरे लिए तो मेरे हिसाब से ये लेट है, ठीक है। वैसे तो मैं छः साढ़े छः बजे स्टार्ट करता हूँ current affair. Live class seven A M, कौन कौन जुड़ रहा है करंट अफेयर में? दो सौ वन लाइनर, दो सौ की जगह तीन सौ करा दूंगा अगर आप आ रहे हो तो। अच्छा करंट अफेयर है इस बार ही, बहुत काम का करंट अफेयर है, लेटेस्ट में कोई भी एग्जाम होगा तो निकल जाएगा। एक बार येस कमेंट कर देना, wifistudy पे होगा, मेरे ही टेलीग्राम चैनल पे आएगा, ठीक है। चलिए आंसर ये हो गया क्वेश्चन। इसके बाद मैं आपको एक और ये क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट वन है, मैं आपको एक सीरीज जो है इसी में ही कराने वाला हूँ। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो, एक सेकंड रुके, वो फाइल ओपन होने दो। बहुत सारे क्वेश्चन मैंने आपके लिए रखे हुए थे, ये मैं कराऊंगा अभी। चलिए बताइए, where is Loktak lake located? बताइए कहाँ पे लोकतक लेक लोकेटेड है? भाई 200 क्वेश्चन और 200 क्वेश्चन और कराने हैं मुझे भी। लोकतक लेक कहाँ पर सिचुएटेड है, कौन सी स्टेट में, जल्दी से बताइए। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का आंसर मणिपुर है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, कह रहा है देखिए प्रजनेश गुणेश्वरम जो है ये किस खेल से संबंधित है व्यक्ति, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ये किस खेल से संबंधित है व्यक्ति, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। इमरान जरूर करा दूंगा, वो समझ लो हर एक एग्जाम में आएंगे, आपके एग्जाम में भी आने वाले हैं। टेनिस इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, around the world in 80 days, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है?
चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, इस क्वेश्चन का answer around the world in 80 days. चलिए जैसे अब ये थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है कि भाई ये किताब के ऑथर कौन है, डिफिकल्ट बनना है ना, आंसर क्या होगा? चलिए तो आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का? जूलियस वेरन इसका आंसर है। अकबर टॉम लोकेटेड है कहाँ पे? इस क्वेश्चन का आंसर बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, where is Akbar tomb located, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, अकबर टॉम कहाँ पे लोकेटेड है? चलो ध्यान रखो, आंसर है इस क्वेश्चन का आगरा, आगरा इसका आंसर है। कह रहा है which day is observe world diabetes day, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सर कहाँ से ला रहे हो क्वेश्चन? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है दोस्तों, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, काम आएंगे आपके बहुत ज़्यादा। जैसे एक कह रहा है वर्ल्ड डायबिटीज डे, अब शुगर की बात है, ठीक है, क्या आंसर लगाओगे? चलिए तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चौदह नवंबर इसका आंसर है। ठीक है, भिलाई एक्सपेंशन पावर प्लांट कहाँ पे? भिलाई बड़ा famous location, Bhilai steel plant भी फेमस है ना, Bhilai steel plant is very famous. तो वो स्टील प्लांट है कहाँ पे? बिहार में है, छत्तीसगढ़ में, कहाँ पे? बताइए। अगर आपको ये पता है कि भिलाई स्टील प्लांट कहाँ पे, तो आपके लिए क्वेश्चन बहुत ही सरल है, इसमें कुछ भी नहीं है, इस क्वेश्चन में आसान है ये क्वेश्चन। बताइए भिलाई स्टील प्लांट कहाँ पे? चलिए तो दोस्तों आंसर क्या है? छत्तीसगढ़ इसका आंसर है। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, टोमेटो फेस्टिवल ये हो गया तो स्किप करूंगा, ये अच्छा क्वेश्चन। राजेंद्र स्टेडियम कहाँ पे? ठीक है, आंसर क्या है? राजेंद्र स्टेडियम कहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलो दोस्तों ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राजेंद्र स्टेडियम कहाँ पे है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? राजेंद्र स्टेडियम कहाँ पे? बिहार में। बिहार में एक और क्वेश्चन देखते हैं, जैसे बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट सांची में जो है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ये कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? अब जैसे अगर मैं बात करूं सांची में, अच्छा इसमें क्वेश्चन क्या दे रखा है, बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट सांची मध्य प्रदेश है, है ना, मध्य प्रदेश है, ऑब्वियसली मध्य प्रदेश इसका आंसर होगा, कोई ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कॉर्पोरेशन की अगर मैं बात करूं तो इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे है बताइए, where is the headquarter of Asia Pacific Economic Corporation?
चलिए, है ना, इस क्वेश्चन का आंसर सिंगापुर लगाएं। जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन में बेटा सात बजे की क्लास, बोनाल बर्ड सेंचुरी, अब देखो बोनाल बर्ड सेंचुरी कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना, देखो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बोनाल बर्ड सेंचुरी, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कर्नाटका इसका आंसर है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, डियर बच्चा कह रहा है, क्या ही बोलूं मैं, आईएमएफ हेडक्वार्टर कहाँ पे है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए बताइए। जैसे अगर मैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की बात करूं और अगर मैं वर्ल्ड बैंक की बात करूं तो ये दो चीज़ें जो है वॉशिंगटन डीसी से संबंधित है क्या, इस क्वेश्चन का आंसर ये है। ठीक है, जब वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था सेकंड, तो उसके बाद ही ये बनाए गए थे। कोट्टम फेमस जो डांस है किस स्टेट का, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। कोट्टम जो फेमस डांस है ये किस स्टेट का डांस है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बड़ा अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बताइए कौन सी स्टेट का डांस है कोट्टम। चलिए अब ये थोड़ा सा है ना कि ऐसे स्टेट का नाम तो आपको याद रखना ही पड़ेगा कि भाई कोट्टम कहाँ का डांस है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है आंध्र प्रदेश। ठीक है, आंध्र प्रदेश। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, यूनिसेफ, देखो जो चिल्ड्रंस होते हैं वो डेफिनेटली न्यू होते हैं, है ना, है ना, ऑब्वियसली। तो अब इधर से याद हो जाएगा, ये आसान भी होगा आपके लिए, बहुत ज़्यादा सरल सवाल होगा आपके लिए तो। चलिए तो न्यूयॉर्क इसका आंसर है। इंडियन फोक डांस गोटीपुआ, ये भी मुश्किल है, आप नया क्वेश्चन है, इंफॉर्मेशन जो है ये सब ध्यान रखना बेटा। क्लास का टाइमिंग सेवन पी एम रहता है हमेशा, बस क्या करना सुबह करंट अफेयर एक बार ही देखने आ जाना कि आपको बेनिफिट हो सके। जैसे बताएं इस क्वेश्चन का आंसर गोटीपुआ की अगर मैं बात करूँ तो ये कौन सी स्टेट में <coughs> बताइए आंसर क्या है ना, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। चलिए तो गोटीपुआ थोड़ा मुश्किल भी है, बताइए आंसर क्या आंसर है इस क्वेश्चन का उड़ीसा। ठीक है, है ना। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, सात अप्रैल को हम क्या ऑब्जर्व करते हैं, बताइए हम सात अप्रैल को क्या ऑब्जर्व करते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
तो, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सात अप्रैल को हम क्या ऑब्जर्व करते हैं, कमेंट करिएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? सात अप्रैल को क्या ऑब्जर्व किया जाता है? दोस्तों ध्यान रखना वर्ल्ड हेल्थ डे, और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वर्ल्ड हेल्थ डे जो है सात तारीख को ऑब्जर्व किया जाता है अप्रैल में। मंथ भी याद रखना, कभी मंथ के भी क्वेश्चन आ जाते हैं। Disabled person, international day of disabled, disable तीन टाइप के होते हैं, ठीक है। एक तो मतलब कॉमनली कह सकते हैं ब्लाइंड होना, सुनना पाना, बोलना पाना, these are the three disabled common जो है। तो तीन इसका आंसर तीन दिसंबर। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, सोल्व करिए। अहिल्या बाई होलकर एयरपोर्ट जो है ये कहाँ पर है? चलिए अहिल्या बाई होलकर एयरपोर्ट कहाँ पे? इंदौर में है, ठीक है, एमपी। कह रहे हैं वर्ल्ड एथलेटिक्स की अगर मैं बात करूँ तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है बताएं? वर्ल्ड एथलेटिक्स की अगर मैं बात करूँ तो इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे, जल्दी से बताइए। इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। और वर्ल्ड एथलेटिक्स इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम ज़्यादातर एथलेटिक्स के स्पोर्ट्स इवेंट जीते हैं, ओलंपिक्स में भी जीते हैं। और मोनाको इसका आंसर है। पीटी उषा से संबंधित कुछ अवार्ड भी आए थे इसमें। मथुरा कौन सी नदी के किनारे, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। मथुरा कौन सी नदी के किनारे है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? चलिए तो महत्वपूर्ण सवाल, मथुरा कौन सी, जमुना है, मथुरा होगा, इटावा हो गया, दिल्ली हो गया, मेरठ हो गया, एंड ऑल बड़े फेमस जो शहर हैं ये सारे जमुना नदी के किनारे हैं। नाइजीरिया की कैपिटल और करेंसी क्या है? What is the capital and currency of Nigeria, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। देखो नाइजीरिया की करेंसी, एक तो नायरा लिखा हुआ करेंसी में, एक अबूजा लिखा है कैपिटल में। क्या इस क्वेश्चन का आंसर डी है? क्या इस क्वेश्चन का आंसर डी है? वेरी इजी है ना, डी इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, सोल्व कर देंगे। लेबनान की capital, what is the capital of Lebanon, बताइए लेबनान का कैपिटल क्या है? अच्छा क्वेश्चन, बताइए what is the capital of Lebanon, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? भाई क्वेश्चन सारे आसान है, प्रैक्टिस करोगे तो अपने आप आसान लगेंगे।
चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर लेबनान की अगर मैं बात करूं तो लेबनान का कैपिटल बेरूत है, तो बेरूत इसका आंसर। नटराज टेम्पल हुआ था, अभी छोड़ूंगा। ये Shaheed Veer Narayan Singh international cricket stadium है, ये कौन सी स्टेट में? इस क्वेश्चन का आंसर है, ये आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? सर सी एच एस एल का क्लास कब से है? रितेश, शाम को सात बजे से wifistudy पे, कल से नई सीरीज स्टार्ट होगी पूरी कंप्लीट, और बहुत काम की सीरीज होगी सी एच एस एल के लिए, और बाकी अन्य एग्जाम जो लेटेस्ट में स्टेट के एग्जाम चल रहे हैं। छत्तीसगढ़ इसका आंसर है, ठीक है। शहीद वीर नारायण यहाँ पे है। कलिंग अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है बताइए? कलिंग अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। हाँ जी, कलिंग अवार्ड किस फील्ड में दिया जाता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? तो इस क्वेश्चन का आंसर साइंस की फील्ड में फेमस है कलिंग अवार्ड, है ना। आ, ये हो, अच्छा ये अलग है। वीर शंकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पे? वेर is Veer Narayan वाला अलग था, वीर शंकर अलग है। बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन? वीर शंकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पे है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, ध्यान रखना, इस क्वेश्चन का answer Andaman and Nicobar island है। कह रहे किश्तवाड़ नेशनल पार्क जो है दोस्तों कौन सी स्टेट में? ये तो आसान है, जम्मू कश्मीर में फेमस, तो आसान ही हो गया। जैसे सलीम है क्वेश्चन। बगलिहार डैम कौन सी स्टेट में, ये भी इंपॉर्टेंट, बताइए। सर थ्योरी वाइज कब पढ़ाएंगे? बेटा सात बजे पढ़ाता तो हूँ, आप एक बारी कभी देखना सात बजे आपकी थ्योरी की कितनी क्लासेस हो रही हैं। मैं आपको क्वेश्चन इधर प्रैक्टिस कर रहा हूँ इसलिए डिटेल नहीं पढ़ा रहा, क्योंकि मेरे को पता है कि मेरे को आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस ज़्यादा ज़रूरी कराना। थ्योरी सात बजे होता है, इतनी सारी हिस्ट्री पढ़ा दी आपको, पॉलिटी पढ़ा रहा हूँ, सब हो रहा है थ्योरी वाइज। चल तो आंसर है जम्मू कश्मीर। मैथुन डैम बेस्ड है कौन सी स्टेट में बताइए? हमारे भारत के कौन से राज्य में मैथुन डैम बताइए, भारत के कौन से राज्य में मैथुन डैम है? इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए। जैसे ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि जो भारत के कौन से राज्य में मैथुन डैम है, तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? झारखंड। झारखंड इसका आंसर है। सोल्व करो बताओ, ठीक है। चरंका सोलर पार्क जो है ये किस किस स्टेट में बताइए? Where is this Charanka solar park located? Answer क्या है इस क्वेश्चन का?
चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइएगा। अब जैसे आप ये चरंका नहीं जानते हो कोई दिक्कत नहीं है, पेपर में स्किप मत करना बस, क्योंकि अब, अब तो जान जाओगे ना गुजरात, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, आंसर है इस क्वेश्चन का ये है ना, जो है गुजरात में चरंका सोलर पार्क है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। कुंभलगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी स्टेट में, where is Kumbhalgarh wildlife sanctuary located, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, where is Kumbhalgarh wildlife sanctuary located, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। आसान है भाई, आसान है। चलिए तो आंसर है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का आंसर राजस्थान। एक और क्वेश्चन, ठीक है, धीरू भाई अंबानी सोलर पार्क जो है पावर प्लांट है, ये किस स्टेट में, बताइए किस स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर है राजस्थान, इसका आंसर है, है ना। आ, गया क्वेश्चन इस क्वेश्चन का वर्ल्ड आर्ट डे की अगर मैं बात करूँ तो ये कौन सी स्टेट में इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर वर्ल्ड आर्ट डे की अगर मैं बात करूँ तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, है ना, इंपॉर्टेंट है और थोड़ा डिफिकल्ट भी, क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ये वर्ल्ड आर्ट डे कब जो है पंद्रह अप्रैल को ऑब्जर्व किया जाता है। हाईएस्ट स्पोर्ट्स अवार्ड कौन सा है, तो भारत में देखो, भारत में राजीव गांधी खेल रत्न है जिसको अब ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कहा जाता है, तो है तो यही अवार्ड, ठीक है। Sanctuary not present in Bihar, कौन सी सेंचुरी बिहार में नहीं है, मतलब कौन सी सेंचुरी जो है बिहार में नहीं है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कौन सी सेंचुरी बिहार में नहीं है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये, चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है ये, इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, चिंतामणि कर बर्ड सेंचुरी इस क्वेश्चन का आंसर है। हरदियोल माउंटेन, नया क्वेश्चन बताइए, हरदियोल माउंटेन कहाँ पे, कौन सी स्टेट में हरदियोल माउंटेन। भाई करंट अफेयर कल सुबह सात बजे ज़रूर पढ़ लेना, क्योंकि करंट अफेयर बहुत ज़्यादा ज़रूरी होने वाले हैं कल के, ठीक है। कल आपकी दो तीन घंटे की क्लास है करंट अफेयर के ऊपर ही, तो काम आएंगे आपके। आंसर है उत्तराखंड, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, what is the state animal of Madhya Pradesh, ठीक है, मध्य प्रदेश स्टेट एनिमल कौन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइए, कौन सा मध्य प्रदेश का स्टेट एनिमल है।
देखो रिवीजन नहीं है वो, समझ लो स्पेसिफिक क्वेश्चन है जो आपके पेपर में मिल सकते हैं, जो कह सकते हैं फिल्टर्ड क्वेश्चन है कि हाँ भाई हज़ार दो हज़ार करंट अफेयर में से कुछ दो सौ क्वेश्चन ऐसे जो काम के हैं, वही दो सौ क्वेश्चन मैं आपको कल पढ़ाने वाला हूँ। सुबह सात बजे से पहले क्लास स्टार्ट करा दूंगा wifistudy पे लाइव, ठीक है। बारह सिंगा इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इसका आंसर तीन है। और ये कैसे याद आएगा, ये कैसे याद आएगा? जो बच्चे मुझसे अनअकैडमी पढ़ते हैं उनको पता है कि तीन किस लिए लगाया, प्रेस है और प्रेस जो है प्रेस थ्री। तो आंसर है इस क्वेश्चन का ये। OECD की अगर मैं बात करूँ तो इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे, बताइए इस क्वेश्चन का। वैसे प्रेस ये बात यहाँ पे, ठीक है, कम्युनिकेशन प्रेस की बात कर रहे हैं, याद करने के लिए तीन रखा है इस थ्री। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर OECD की अगर मैं बात करूँ तो इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या। चलिए OECD के हेडक्वार्टर कहाँ पे है? <laughs> तो ये भी अच्छा क्वेश्चन, पेरिस, ठीक है। इंटरनेशनल बायोडाइवर्सिटी डे बताओ भाई कहाँ कब ये ऑब्जर्व किया जाता है? बाईस लिखा है एक ऑप्शन में, बाकी और कुछ लिखा हुआ है क्या काम का? बताइए। International biodiversity sir PDF कहाँ मिलेगी बेटा? मेरा टेलीग्राम चैनल है Aman Sir wifistudy. एक काम दो काम जरूर करना, जो भी बच्चा जुड़ रहा है ना आज आपके लिए बहुत बेहतरीन काम है और ज़रूरी भी आपके लिए, ठीक है। पहले तो अब ये पढ़ ही लो पहले, जब इतना जागे हो थोड़ा सा और जाग लेना, ठीक है, जो इतना जागे हो थोड़ा और जाग लेना। मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे एक आपकी गाइडेंस के लिए मैसेज प्रोवाइड करा रहा हूँ, एक मैसेज होगा, दो मिनट हार्डली आपके लगेंगे, ज़रूर देखना अगर आप मुझसे पहली बार पढ़ रहे हो। मेरा Telegram channel Aman sir wifistudy है, उसी में आपको जुड़ना है, ठीक है। मैं आपको लास्ट में बता भी दूंगा कौन सा है टेलीग्राम चैनल, जुड़ना है और उसमें आपको मैसेज को देख के एक बार गाइडेंस जरूर लीजिएगा, दो तीन मिनट लगेंगे हार्डली। अरुण जेटली स्टेडियम कहाँ पे? फिरोज शाह कोटला मैदान को अरुण जेटली स्टेडियम कह दिया आप, दिल्ली इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखिए, द्वारकाधीश टेम्पल कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? द्वारकाधीश टेम्पल।
है ना, इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, आ सकता है। गुजरात इसका आंसर है, गुजरात, है ना। सोल्व करते हैं एक और क्वेश्चन, देखिए बताइए। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, एक बार सर्च कर लेना Aman Sir wifistudy. जब सर्च करोगे ना, जो सबसे ज़्यादा कनेक्टेड बच्चे होंगे, जिसमें मतलब मोस्ट प्रोबेबली सारे कनेक्टेड हैं, सर्च करोगे मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पे। और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जुड़ना, पीडीएफ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इनकी रिवाइज करना। वो आपको पीडीएफ मिल जाएगी और एक मैसेज मिलेगा जो कि आपकी गाइडेंस के लिए बहुत ज़रूरी है। तीन मिनट लगेंगे हार्डली मैसेज को देखने के लिए, ठीक है, समझने के लिए, और आपकी तैयारी स्टार्ट हो जाएगी free of cost. Telegram channel पे देख लेना अभी इसी के जस्ट बाद। कुंभलगढ़ फोर्ट कौन सी स्टेट में, कमेंट करेंगे, बताइए कुंभलगढ़ फोर्ट कौन सी स्टेट में, कमेंट करें। अच्छा क्वेश्चन। चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर है राजस्थान, इसका आंसर। एक और क्वेश्चन सोल्व करेंगे। माई अनफॉरगेटेबल मेमोरीज ऑथर कौन है? नया क्वेश्चन है एक और। चलिए, अनफॉरगेटेबल मेमोरीज जो है आंसर ममता बनर्जी के द्वारा। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि वेस्ट बंगाल से संबंधित क्वेश्चन टाइप है तो इंपॉर्टेंट है। वन विहार नेशनल पार्क कौन सी स्टेट में? ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? वन विहार नेशनल पार्क कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? प्रकाश। चलिए, तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का आंसर मध्य प्रदेश इसका आंसर है। ठीक है, चलो एक और क्वेश्चन सोल्व करो, बताओ answer. Why I am Hindu ये किताब जो है किसके द्वारा लिखी गई? बराक ओबामा तो लिखेंगे नहीं, बहुत बेकार आंसर ऑप्शन दे रखे। चलिए, तो आंसर है शशि थरूर। ठीक है, चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, ये हो गया था क्वेश्चन, स्किप करें। बालसनोर डायनासोर फॉसिल पार्क जो है कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? कमेंट करिएगा कौन सी स्टेट में, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? <coughs> चलिए, तो आंसर है गुजरात, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सोल्व करें। Sofian lev are the capital currency of which country? चलिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर है, इसमें एक बल्गेरिया भी दे रखा है, मोरक्को भी, चलो बल्गेरिया आंसर है, ठीक है, बल्गेरिया। <coughs> चलिए, हावला इंडोर स्टेडियम जो है ये कहाँ पे? वेयर हावला जो है, हवला बोल लो, ठीक है, हलवा मत बोलना, बस हावला बोलो। इंडोर स्टेडियम कहाँ पे?
चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है, मिजोरम इसका आंसर। एक और क्वेश्चन सोल्व करेंगे, ठीक है। धौलाधार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे, where is Dhauladhar wildlife sanctuary located? Comment करिए, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। चलिए तो दोस्तों ध्यान रखना इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस क्वेश्चन का आंसर हिमाचल प्रदेश होगा। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। Netaji Subhash Chandra Bose international airport located है कहाँ पे? नेताजी तो कोलकाता से थे, है ना, तो आसान है, है ना, तो इस क्वेश्चन का आंसर कोलकाता होना चाहिए। हिमाचल प्रदेश का स्टेट एनिमल कौन सा है, कमेंट करेगा, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। हिमाचल प्रदेश का स्टेट एनिमल कौन सा है? चलो तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों, ध्यान रखना। इस क्वेश्चन स्नो लेपर्ड इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन है, एबल प्राइज मैथ का जो नोबेल प्राइज टाइप माना जाता है। अतपाका बर्ड सेंचुरी मुश्किल है तो इसलिए पूछ रहा हूं आपसे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए। अतपाका बर्ड सेंचुरी कहाँ पे, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? चलिए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Where is Atapaka bird sanctuary located? नाम बड़ा प्यारा अतपाका। तो ध्यान रखना ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि भाई ये कहाँ पे लोकेटेड है। इस क्वेश्चन का आंसर है आंध्र प्रदेश। कह रहे हैं बिस्ला विशालपुर डैम जो है कौन सी स्टेट में है? चलिए तो विशालपुर डैम जो है कौन सी स्टेट में है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर राजस्थान। चलिए तो आंसर पिसीकल्चर, अगर जैसे पिसीकल्चर तो इसमें ब्लू होगा, क्यों होगा ब्लू? क्योंकि दोस्तों फिश की बात है एक तरीके से ना, मछलियों के क्रांति से संबंधित है। What is the capital of Libya? Libya की कैपिटल क्या है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। चलिए तो इस क्वेश्चन का आंसर है दोस्तों ध्यान रखिएगा त्रिपोली, इसका आंसर है त्रिपोली, ठीक है। चलिए बताइए मलाबो कैपिटल है, currency capital, Malabo is the capital which country? तो आंसर इस क्वेश्चन का इक्वेटोरियल गिनी।
तो दोस्तों ध्यान रखो, अब आप देखो ये काम जरूर कर लेना, कल सुबह सात बजे करंट अफेयर होगा। मैं चाहता हूं कि आप करंट अफेयर का हिस्सा बने मेरी क्लास का। आप बन गए, देखो आपको करंट अफेयर की टेंशन खत्म हो जाएगी। वर्ल्ड अफेयर की क्विक जो है पॉइंट्स वो रखे हैं मैंने कल, वर्ल्ड अफेयर के क्विक पॉइंट्स रखे हैं सभी जितने भी कराए हैं अभी तक, ठीक है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल सर्च करो, सर्च करते ही सबसे ऊपर आएगा। ये ज्वाइन करना आपके लिए कंपलसरी है क्योंकि आपको बेनिफिट होगा। बेनिफिट के लिए इसमें एक मैसेज ड्रॉप किया है, वो मैसेज तुरंत देखिए सो that कि आपकी गाइडेंस स्टार्ट हो सके, ठीक है। मैं पूरा प्रॉपरली गाइड करने वालों में से हूँ। अगर आप एक बार ही मेरे साथ जुड़ रहे हैं तो आपको उस वीडियो से बहुत कुछ समझ आ जाएगा कि आपको कैसे पढ़ना है, और साथ के साथ आपको पीडीएफ मैं प्रोवाइड करा दूंगा इसमें। तो अभी आप एक बार ही सर्च कर लो, सर्च करते जिसमें सबसे ज़्यादा कनेक्टेड बच्चे हैं उसे ज्वाइन करो और जो है मैसेज जो है देखो सो that आपकी गाइडेंस स्टार्ट हो सके। और दूसरा, इस टेलीग्राम चैनल पे पीडीएफ के लिए थोड़ा सा वेट कर लेना, पीडीएफ आपको मिल जाएगी कल सुबह करंट अफेयर के बाद मिल जाएगी, ठीक है। सुबह करंट अफेयर के बाद मिल जाएगी। सात बजे करंट अफेयर स्टार्ट होने वाला है, सात बजे। और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी चाहे लेट सो रहे हैं लेकिन सुबह सात बजे ज़रूर उठेंगे और current affair world world affair की जो वन लाइनर है ना वो बनाए हैं इस बारी, तो वो काम आएंगे बहुत ज़्यादा। World affair best current affair provide करा था, उसका वन वन लाइनर बनाया है, तो आपको वो काम आने वाला है। कल सुबह सात बजे से पहले स्टार्ट कर दूंगा लाइव क्लास। इस टेलीग्राम चैनल पे सब कुछ अवेलेबल होगा। Aman sir wifistudy session को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks a lot for watching. ठीक है सर, अभी डेढ़ सौ क्वेश्चन बाकी रह गए। चलो कोई नहीं यार, सुबह पढ़ाते हैं, है ना। टेलीग्राम चैनल देख लो, सुबह पढ़ाते हैं सात बजे, ठीक है। पीडीएफ सुबह की क्लास के बाद सात बजे क्लास एक बार ले लो। टेलीग्राम चैनल पे जुड़ जाओ आप, सीधा सिंपल सा, उसमें मैसेज देख लो, आपको पूरी गाइडेंस मिल जाएगी कैसे क्या होता है। दो से तीन मिनट लगेंगे हार्डली। चलिए, thanks a lot for watching, मिलते हैं आप सभी से सुबह।